ओके, सो कॉन्फ़िगरेशन हमें करना है राउटर को, तो कैसे हमें करना होता है तो वो मैं आपके, आज हम देखेंगे, ठीक है। सो सिनेरियो क्या है पहले ये थोड़ा समझ लेते हैं। देखो नेटवर्क में हमारे पास जो डिवाइस है आइदर स्विच या राउटर, तो उसको इनिशियलाइज, अगर इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन की बात करें, सपोज ये मेरा राउटर है, दिस इज माय राउटर, और ये मेरा न्यू, न्यू राउटर है। तो जब हम इसको बॉक्स को, इसको जब ओपन करेंगे तो हम इसको कैसे करना है कॉन्फ़िगर, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। तो इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन बेसिकली हम बोलेंगे इसको, इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन ऑफ राउटर। तो राउटर को आपको कैसे कॉन्फ़िगर करना है वो मैं इसके अंदर आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अब देखो जो हमारा राउटर होता है, ठीक है, इस राउटर में होते हैं बहुत सारे पोर्ट। ये जो पोर्ट होते हैं, suppose this is a gigabit zero by zero port, this is a gigabit zero by one port, this is a gigabit zero by two port, this is a gigabit zero by three port. तो ये जो पोर्ट्स आपके सामने हैं, दीज आर फिजिकल पोर्ट, और इन फिजिकल पोर्ट को हम क्या करते हैं, स्विच के साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है, स्विच से कनेक्ट करते हैं और इसके ऊपर हम आईपी देते हैं और स्विच से हमारे पास जो डिवाइसेस हैं वो कनेक्ट होते हैं। तो दीज आर फिजिकल पोर्ट, ठीक है। लेकिन अगर मान के चलो मुझे राउटर को इनिशियल कॉन्फ़िगर करना है, सो हमारे पास एक पोर्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं console port. These are the port, this a port जिससे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने राउटर का सीएलआई एक्सेस लेके कॉन्फ़िगरेशंस करेंगे। देखो जो पुराने राउटर हैं उसमें आपको कंसोल पोर्ट मिलेगा, लेकिन आजकल जितने भी लेटेस्ट राउटर हैं, ठीक है, उनमें एक से अलग से पोर्ट होता है, this is a management port. एक पोर्ट अलग से होता है, मैं कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ। सपोज एक पोर्ट और है यहाँ पे, सपोज एक पोर्ट और बना दिया, this is the management port. हमें ना जब देखो राउटर को कमांड्स पे कॉन्फ़िगर करना वो आपको मैं बताऊंगा सीख जाओगे, <clears throat> लेकिन दिक्कत क्या आती है जब आप रियल वर्ल्ड जाओगे, सपोज आप किसी कंपनी में हायर हुए और आपके सामने एक राउटर, फिजिकल राउटर आपके सामने आएगा, तो उस बॉक्स को कैसे हम कॉन्फ़िगर करेंगे, यानी उसको कनेक्ट कैसे करना है, ये जानना जरूरी है। देखो कमांड्स तो आप सीख जाओगे, बट फिजिकली जो डिवाइस आपके सामने है उसको आप कैसे कॉन्फ़िगर करोगे, है ना, उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं वो हमें समझना जरूरी है, तभी तो आपको पता लगेगा उस राउटर को। जब आपको पता ही नहीं इस राउटर को कनेक्ट कैसे करके मैं जो कम एक्चुअल में देखो यहाँ तो आप पैकेट ट्रेसर में क्या करोगे, पैकेट ट्रेसर में यहाँ पे ये ले लिया राउटर, यहाँ से वायर ले लिया, ओके, बट फिजिकली चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो जाती है रियल में। तो अब अगर रियल में अगर कोई राउटर आपके सामने आएगा तो उसको कैसे कॉन्फ़िगर करोगे, तो वो आपके लिए एक चैलेंज आ जाता है कई बार, ठीक है।
तो अब हम कैसे करेंगे बेसिकली, तो कुछ पोर्ट्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो ये हमारे पास जो है gigabit zero by one, zero by two, three, four, these are data port. We can say this are data port, right. एक होता हमारे पास मैनेजमेंट पोर्ट, एक होता हमारे पास कंसोल पोर्ट। पहले एक पोर्ट होता था जिसको ऑक्सिलरी पोर्ट बोलते थे, ऑक्स पोर्ट बोलते थे, बट आज के टाइम में नहीं मिलेगा, ठीक है। ये ऑक्सिलरी पोर्ट का आ, मैंने तो कभी यूज़ नहीं किया, तो जरूरत भी नहीं पड़ती है, ठीक है, तो भूल जाओ। बट ऑक्सिलरी पोर्ट होती है, बट पुराने डिवाइसेस में मिलेगा, बट वी डोंट यूज. अब मैनेजमेंट पोर्ट, कंसोल पोर्ट में क्या डिफरेंसेस है वो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखो, कंसोल पोर्ट आपका वो पोर्ट होता है जिसको आप राउटर को फिजिकली कनेक्ट करके आप उस पर कॉन्फ़िगरेशन करोगे, राइट। मान के चलो आपको राउटर को कनेक्ट करना है और कॉन्फ़िगर करना है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप अपने लैपटॉप पे, सपोज आपने एक लैपटॉप लिया, ये आपका लैपटॉप है, इस लैपटॉप के साथ आप क्या करोगे, ये जो आपका कंसोल पोर्ट है यहां से केबल निकाल के आप अपने लैपटॉप में यूएसबी पोर्ट पे लगाओगे, और ये जो पोर्ट होगा this is R J forty five connector, R J forty five, और इस केबल को बोलते हैं हम लोग कंसोल केबल। इसको क्या बोलते हैं हम, कंसोल केबल। तो जब हम राउटर को फर्स्ट टाइम कॉन्फ़िगर करेंगे तो हमें क्या चाहिए होगा, एक कंसोल केबल चाहिए होगा। कंसोल केबल के दो एंड होंगे, एक एंड पे R J forty five connector होगा जो आपके इस कंसोल केबल पोर्ट पे लग जाएगा, और दूसरा एंड जो यूएसबी वाला होगा वो आपके लैपटॉप में कनेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि इस केबल को दिखता कैसे, थोड़ा सा वो देख लेते हैं। <coughs> तो अगर मैं यहां पे चलता हूं और यहां पे डालता हूं कंसोल केबल, एंटर मारता हूं, तो this is the console cable, ये कंसोल केबल है। प्राइस देख लो, इतने के आसपास का आता है, इससे भी महंगे आते हैं। तो दिस इज द केबल, और आप देख सकते हो ये यूएसबी पोर्ट है जो आपके लैपटॉप पे कनेक्ट होगा, और जो दूसरा एंड है ये वाला जो आपके कंसोल पोर्ट पे लगेगा। कंसोल पोर्ट मुझे कैसे पता लगेगा राउटर पे कंसोल पोर्ट कौन सा है, तो कंसोल पोर्ट के ऊपर लिखा होता है। तो अगर मैं यहां पे जाके ये भी टाइप करूं कंसोल पोर्ट, अगर यहां पे जाके टाइप करूं राउटर, cisco router लिख लेते हैं, cisco router console port, image पे चलते हैं। So this are the console port, लिखा हुआ आ रहा है देखो ऊपर की तरफ, अब यहाँ पे पेन पे थोड़ा सा ये कंसोल पोर्ट लिखा रहा है ब्लू में, ये देखो कंसोल लिखा ना यहाँ पे कंसोल, यहाँ पे तो यहाँ पे देखो फोर जे फोर्टी वाला कनेक्टर लगा हुआ है, और ये दूसरा एंड कहाँ पे लगा होगा, आपके लैपटॉप पे लगा होगा। तो पहले आपको फिजिकली ऐसे कनेक्ट करना पड़ेगा फर्स्ट टाइम। इस राउटर को लोगे, उस राउटर पे ये कंसोल पर ये वाला पोर्ट लगाओगे, दूसरा एंड आपके यूएसबी में कनेक्ट कर लोगे। अब कनेक्ट करने के बाद हमें राउटर को एक्सेस कैसे करना है, फिर हमें क्या करना होगा, ये जो मेरा लैपटॉप है, in this laptop I will install an application called PuTTY. ये पुट्टी एप्लीकेशन मुझे सिस्टम पे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल भी कुछ नहीं करना होता है, आपको जस्ट डाउनलोड करना है, डबल क्लिक करना, दैट्स इट, कोई इंस्टॉलेशन भी नहीं होता। <coughs> मैं यहाँ पे अगर इंस्टॉल ना लिख के बोल दूँ डाउनलोड कर लेना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसे आपको क्या करना होगा, आपको एक डाउनलोड करना होगा इस पुट्टी एप्लीकेशन को। तो जब आप पुट्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे तो मैंने यहाँ पे जैसे अपने लैपटॉप पे किया हुआ है, लेट्स से पुट्टी, तो this is a PuTTY application. कहाँ से मिलेगा, गूगल पे चले जाओ, सब कुछ अवेलेबल है। आप डालो पुट्टी डाउनलोड और आपको यहाँ पे फर्स्ट जो लिखा रहा है पुट्टी डॉट ओर्ग, इस पे जाओगे, सबसे टॉप पे लिख, हाँ जी,
अभी करूँ? अभी करूँ सर?
नहीं नहीं कुछ नहीं करना है आपको, कुछ नहीं करना अभी डाउनलोड। मैं भी डाउनलोड सिखा अभी बस बता रहा हूँ, फॉलो करो सिर्फ, देख सिर्फ सुनते चले जाओ। ये तब करना जब मैं आपको बोलूंगा करने के लिए, सिर्फ अभी देखो, ठीक है। अभी हम फिजिकल डिवाइस को थोड़ी कनेक्ट करेंगे, अभी तो हमें इस पर प्रैक्टिकल करना है, इस पे पैकेट ट्रेसर पे करना है, लेकिन फिजिकल राउटर तो हमारे पास अभी है नहीं ना, तो मैं कैसे उसको समझाऊंगा। तो दैट्स वाई मैं एक स्टेप बाय स्टेप आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे डाउनलोड पुट्टी का ऑप्शन आ रहा है, जस्ट क्लिक डाउनलोड पुट्टी। अभी ये नहीं आ रहा तो फिर कहीं और पे आ जाना चाहिए, तो हो सकता है इसके साइट में कुछ दिक्कत है, checking the network cable, internet connectivity, कुछ इशू है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे जाके चेक करते हैं। यहाँ पे ये रहा गया, ठीक है, डाउनलोड पुट्टी ये यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे आप करो, अ, अभी ओपन हो गया, तो अभी आप सबसे थोड़ा सा नीचे आओगे, देखो मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे डाउनलोड पुट्टी पे क्लिक करना है, तो ये खुल गया। थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको 64 बिट ये पी पुट्टी ई एक्स सी, जिस पे क्लिक करोगे ये डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी फिलहाल डाउनलोड, बस ओके सेव पे क्लिक कर देना है। जब ये डाउनलोड हो जाएगा आपके लैपटॉप पे या आपके सिस्टम पे, फिर आपको उसको जहाँ पे भी डाउनलोड हो, अब इसे डाउनलोड पे जाएगा, जहाँ पे आप उसको करोगे तो उसको ओपन कर लेना आप, तो आपके पास ये स्क्रीन खुल के आएगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने लैपटॉप के <coughs> डिवाइस मैनेजर पे जाना है। तो कमांड क्या है, dev M G M T, D E V M G M T dot M S C, इसको ओपन करना है डिवाइस मैनेजमेंट पे। जब आप डिवाइस मैनेजर पे जाओगे तो आपका यहाँ पे मिलेगा यूएसबी का सेक्शन, दिखा रहा है यहाँ पे यूएसबी सेक्शन।
तो अब ये जो यूएसबी है आप देख रहे हो, इसको एक्सपेंड करो तो यहाँ पे लिखा आएगा यूएसबी कंसोल। अभी तो फिलहाल नहीं लिखा हुआ क्योंकि आएगा नहीं कोई, मैंने कोई कोई नहीं। यहाँ पे लिखा है यूएसबी कंसोल, तो उस पर जब आप क्लिक करके राइट क्लिक पे प्रॉपर्टी जाओगे तो वहां पे उसका कॉम पोर्ट नंबर बता देगा, क्या कॉम नंबर है, यहीं पे दिखा देगा। कॉम नंबर वन है, कॉम नंबर टू। सपोज ये लिखा हुआ है यूएसबी कंसोल, तो यहाँ पे ब्रैकेट में कॉम लिखा होगा, उसका नंबर होगा। सपोज यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा हुआ है कॉम, ब्रैकेट में वन लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, पहले ये चेक करना है कि आपके यूएसबी के जो कंसोल पोर्ट है उसका कॉम पोर्ट नंबर क्या है, कम्युनिकेशन पोर्ट नंबर। तो आपको वो कम्युनिकेशन पोर्ट नंबर कैसे डालना है, यहाँ पे आपको मिलेगा सीरियल, इस पे क्लिक करना है, ये बीच में सीरियल लिखा आ रहा है, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे कॉम का लाइन नंबर आ रहा है, तो जो भी नंबर वहां पे डिस्प्ले कर रहा होगा डिवाइस मैनेजर में यूएसबी का, वही आपको यहाँ पे देना है। सपोज वहां पे टू दे रहा है तो आपको यहाँ पे टू ही प्रेस करना है, वन दे रहा है तो आपको यहाँ पे वन करना है, और यहाँ पे फिर आपको ओपन पे क्लिक करना है, ये ओपन की तरफ क्लिक करना है। फिलहाल मेरे यहाँ पे कोई भी कम्युनिकेशन पोर्ट नहीं है तो यहाँ पे एरर दे देगा, बट आपको जब आपके पास रियल राउटर होगा तो वहां पे आपके पास एक ब्लैक स्क्रीन खुल के आ जाएगी, फिर आपको राउटर को कॉन्फ़िगर करना है। तो ये इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन के लिए सेटअप जो करना होता है वो मैंने आपको बताया कि कैसे आपको करना है, राइट। तो ये पुट्टी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसको डबल क्लिक करोगे, जब पुट्टी को ओपन कर लोगे तो वहां पे डाउन, वहां पे सीरियल का एक सर्कल होगा, उस पर क्लिक करना है। डिवाइस मैनेजर पर जाके चेक करना है कि आपके यूएसबी के पोर्ट के कंसोल का कॉम पोर्ट नंबर कितना है, और वही पोर्ट नंबर वहां पे डाल के ओपन पे क्लिक करोगे, you will get the black screen और आपका कॉन्फ़िगरेशन के लिए आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं कि कैसे कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो कंसोल पोर्ट को तो मैंने बताया कि जब फर्स्ट टाइम आपको कम्युनिकेशन करना है, कन्वर्ट करना है, तो कंसोल पोर्ट को यूज करना है। अब यहाँ पे एक मैनेजमेंट पोर्ट नंबर है, मैनेजमेंट पोर्ट है। अब मैनेजमेंट पोर्ट का क्या कॉन्सेप्ट है उसको समझते हैं। देखो पुराने लैप, अगर आप मैं राउटर की बात करूं तो उस टाइम पे मैनेजमेंट पोर्ट नहीं होता था, लेकिन आजकल जितने भी आपके राउटर स्विचेस आ रहे हैं या फायरवॉल आ रहे हैं, उन सभी पे एक एक्सटर्नल मैनेजमेंट पोर्ट दिया होता है। इसका काम क्या होता है समझो, पहले हम लोग क्या करते थे, पहले हमारे पास ऐसा होता था कि जो हमारा राउटर है, इस राउटर पे जो ये पोर्ट है gigabit port, gigabit zero by zero, gigabit zero by one, gigabit zero by two and gigabit zero by three. तो मैंने सपोज क्या किया, इससे केबल निकाल के अपने स्विच में लगा दिया। ये गीगाबिट जीरो बाय जीरो पोर्ट है, इसके ऊपर हमने एक IP address असाइन कर दिया ten dot one dot one dot one suppose, और यहाँ पे स्विच से मैंने एक अपना लैपटॉप या अपना डेस्कटॉप व्हाटएवर कनेक्ट कर लिया। इसको भी मैंने अभी दे दिया ten dot one dot one dot ten. अब मान के चलो कि मेरा इस, ये जो मेरा राउटर है, दिस माय राउटर, इस राउटर से आगे इंटरनेट कनेक्टेड है।
और इंटरनेट पे अपने वही गूगल के सर्वर है, suppose this is Google, Google का आपका सर्वर है, ठीक है। अब देखो क्या होता था, पहले के टाइम की बात कर रहा हूं वो, और <clears throat> पहले क्या होता था, एक कंसोल पोर्ट होता था, तो कंसोल पोर्ट से अपने कन्फिगरेशन कर दिया और अपने राउटर को सेटअप कर दिया। कम, जो कम, कं, जो आपका ये है कंसोल पोर्ट, उसको अपने कनेक्ट करके जो भी कॉन्फ़िगरेशन कर दिया और अपने एक राउटर पे आईपी दे दिया और अपने स्विच से कनेक्ट कर दिया, स्विच से आपका एक सिस्टम कनेक्ट हो गया। अब मान के चलो कि आपको क्या करना है, गूगल को एक्सेस करना है, तो आप अपने सिस्टम से एक ट्रैफिक इनिशिएट करोगे। सपोज आपने ब्राउजर पे जाके टाइप किया W W W dot Google dot com, तो आपके सिस्टम पे ये जनरेट हुआ एक वेब का डेटा जनरेट होगा। तो ये कैसा डेटा है कि यूजर डेटा है। ये कैसा डेटा है, this is a user data. एक वेब के सर्वर, वेब सर्विस के लिए आपने क्या किया, रिक्वेस्ट किया, तो आपके सिस्टम से एक गूगल डॉट कॉम के लिए रिक्वेस्ट गई, अपने आपके इस स्विच के पास गया, पहले यहाँ से स्विच के पास जाएगा, फिर स्विच से यहाँ पे होते हुए आपके इस इंटरफेस पे जाएगा। सपोज आपके इस वाले इंटरफेस से ये जो गीगाबिट, ये दूसरा पोर्ट है गीगाबिट जीरो बाई टू, इस पोर्ट के ऊपर आईपी है hundred dot one dot one dot two, hundred dot one dot one मान के चलते हैं, ठीक है। तो ट्रैफिक कहाँ आएगा, ट्रैफिक यहाँ से इस सिस्टम से जनरेट हुआ, यहाँ पहुंचा स्विच के पास, स्विच के पास से होते हुए इस वाले इंटरफेस पे आया, फिर इस वाले इंटरफेस से बाहर चला गया और पैकेट चला गया आपके गूगल के पास। तो मतलब यहाँ से पैकेट आया, दूसरे इंटरफेस से पैकेट बाहर निकल गया, आपकी रिक्वेस्ट चलेगी। और ये डेटा कैसा था, एक यूजर का डेटा था। अब आपको क्या करना है, इस राउटर को टेलनेट करना है। टेलनेट हम कब करते हैं, जब हमें राउटर को रिमोटली, मैं बैठा हूं सपोज अपने फर्स्ट फ्लोर पे और मेरा राउटर रखा हुआ है फिफ्थ फ्लोर पे सर्वर रूम में, तो मुझे क्या करना है, उस राउटर को एक्सेस करना है, कमांड कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना है। अब मैं बार बार तो सर्वर रूम में जाके फिजिकली अपने डिवाइस से कनेक्ट थोड़ी करूंगा, बार बार कंसोल से, कंसोल के ऊपर हम फर्स्ट टाइम कम्युनिकेट कॉन्फ़िगर करके राउटर को क्या करते हैं, अपने रैक में लगा देते हैं और उस राउटर के ऊपर हम लोग एक सर्विस इनेबल कर देते हैं, आइदर टेलनेट आइदर एसएसएच। बात करेंगे कैसे करते हैं, वो बात की बात है, ताकि मैं राउटर को रिमोटली भी एक्सेस करके उसके ऊपर काम कर पाऊं। तो अब राउटर आपका ये फिफ्थ फ्लोर पे रखा हुआ है और आप बैठे हो सपोज ग्राउंड फ्लोर पे। अब आपको उस राउटर को एक्सेस करना है, तो आप अपने सिस्टम से क्या करोगे, टेलनेट करोगे और राउटर का आईपी दे दोगे ten dot one dot one dot one. वो आपसे क्या पूछेगा, यूजर नेम पासवर्ड, और फिर आप राउटर को कॉन्फ़िगर करोगे। फिर सारा डेटा आपका कॉन्फ़िगरेशन का इसी से जा रहा होगा राउटर के पास। तो ये जो आपने टेलनेट लिया राउटर का, because you want to configure your device, तो ये ट्रैफिक कैसा होगा, मैनेजमेंट ट्रैफिक।
ये कैसा ट्रैफिक होगा? मैनेजमेंट ट्रैफिक, क्योंकि आप राउटर को कॉन्फ़िगर कर रहे हो। तो जब हम राउटर को कॉन्फ़िगर करते हैं तो ट्रैफिक कैसा रहता है, वो टाइप क्या होता है ट्रैफिक का? Management traffic. बट अगर आप कोई गूगल की सर्विसेज एक्सेस कर रहे हो या कोई सर्वर से आप डेटा एक्सेस कर रहे हो या सर्वर में डेटा अपलोड कर रहे हो, तो ये हो गया आपका data traffic, that is a data traffic. तो आपके पास एक ही पाथ है डेटा ट्रैफिक को सेंड करने के लिए और मैनेजमेंट का भी, क्योंकि आप टेलनेट कर रहे हो तो एक ही इंटरफेस है, इसी इंटरफेस से कनेक्ट हो आप, इसी से टेलनेट कर रहे हो, इसी आईपी को हिट कर रहे हो, तो आपका सारा डेटा मैनेजमेंट का भी इसी पोर्ट पे जा रहा है, यूजर का डेटा भी इसी पोर्ट पे जा रहा है। तो वहां पे आपका जो मैनेजमेंट ट्रैफिक और डेटा ट्रैफिक जो था वो एक ही पाथ, सिंगल पाथ पे ट्रेवल करता था। मैं बात कर रहा हूं आज से 10 साल 15 साल पुराने राउटर्स की। उस टाइम पे कोई मैनेजमेंट पोर्ट नहीं होता था। तो आपका मैनेजमेंट ट्रैफिक अगर जाता है तो मतलब राउटर को जब आप कॉन्फ़िगर करोगे तो आपको क्या पूछेगा, यूजर नेम पासवर्ड, और फिर आपको वहां पे आपका यूजर नेम पासवर्ड देना रहता है। मान के चलो कि इसी स्विच के साथ कोई अटैक बैठा, एक अटैकर बैठा हुआ है और अपने लैपटॉप पे एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखा है, वायरशार्क एक एप्लीकेशन होता है, हम उसको डाल सकते हैं अपने लैपटॉप पे, जो क्या करता है हम लोग देखेंगे, इसको यूज करेंगे, सीखेंगे, बट पैकेट कैप्चर के लिए होता है, ठीक है। ये पैकेट कैप्चर जो भी आपके, मैंने मान के चलो कि एक ही सिंगल पाथ से आपका यूजर का डेटा भी जा रहा है और इसी सिंगल पाथ से आपका मैनेजमेंट का डेटा भी जा रहा है। तो मान के चलो कि जो NETWORK ENGINEER था उसने इस राउटर पे टेलनेट कॉन्फ़िगर किया हुआ था, और ये जो अटैकर है रेड पीसी जो उसी स्विच से कनेक्टेड है, उसने क्या किया हुआ है, अपने वायरशार्क एप्लीकेशन के ऊपर आपके पैकेट को कैप्चर पे लगा रखा कि अगर इस स्विच से कोई डेटा जाता है तो मैं उसको कैप्चर कर पाऊं। तो एक यूजर ने क्या किया, वहां पे टेलनेट कॉन्फ़िगर किया, ठीक है, टेलनेट दिया टेन डॉट वन डॉट वन और उसने यूजर नेम पासवर्ड पूछा, राउटर का यूजर नेम पासवर्ड दिया और एंटर मार दिया। अब यहाँ पे डेटा जाने का भी पाथ एक है और मैनेजमेंट ट्रैफिक जाने का भी पाथ एक ही है। तो यहाँ पे उस राउटर जो, जो रेड सिस्टम था उसने क्या किया, उसने पैकेट कैप्चर लगा रखा था, जो डेटा उस पोर्ट से जा रहा था उसने उसको कैप्चर किया और टेलनेट का डेटा था उसने इजीली यूजर नेम पासवर्ड उसको मिल गया। मैं दिखाऊंगा ये करके आने वाले टाइम में, जब मैं आपको टेलनेट सिखाऊंगा, कॉन्फ़िगर करना सिखाऊंगा और जब मैं एसेस कॉन्फ़िगर करना सिखाऊंगा, फिर आपको दिखाऊंगा कि अगर टेलनेट आप कॉन्फ़िगर करते हो तो कितना डेंजर होता है। तो वहां पे आपको यूजर नेम पासवर्ड कोई भी देख सकता है, ठीक है। तो वहां पे ना मैं तब तो पुराने राउटर में क्या होता था, ये प्रॉब्लम होती थी कि आपका मैनेजमेंट ट्रैफिक और डेटा ट्रैफिक एक ही पाथ से जा रहा है। तो मैनेजमेंट ट्रैफिक थोड़ा सा डेंजर होता है क्योंकि वहां पे आप राउटर को कॉन्फ़िगर करने के लिए अपना सारा डेटा भेजोगे, और अगर आपका वहां पे कोई यूजर बैठा है जो कि आपके पैकेट को कैप्चर कर रहा है तो वो सारा पैकेट उसको मिल जाएगा मैनेजमेंट का। तो इसी प्रॉब्लम को देखने के बाद क्या किया गया, सिस्को ने एक मैनेजमेंट ट्रैफिक के लिए एक डेडिकेटेड पोर्ट दे दिया। तो मैं दोबारा ड्रॉ कर रहा हूं, देखो ये छोटी छोटी चीजें पता होंगी ना तभी आप राउटर को मैनेज कर पाओगे अच्छे से, नहीं तो फिर तो हो लिया काम। तो ये मेरा राउटर है, इस राउटर पे सपोज ये पोर्ट है, तीन ही पोर्ट बनाते हैं, gigabit zero by zero, gigabit zero by one and gigabit zero by two. और आपको एक डेडिकेटेड मैनेजमेंट पोर्ट मिलता है। आपके पास एक डेडिकेटेड, सपोज ये पोर्ट है, this is the M G M T port लिख देता हूं मैं, M G M T management लिखा होता है, अभी दिखा दूंगा मैं इमेज कैसा दिखता है। और एक होता है आपका कंसोल पोर्ट। कंसोल पोर्ट का काम अलग है, मैनेजमेंट पोर्ट का काम अलग है, ध्यान रखना। अब कंसोल पोर्ट को तो यूज कब करेंगे, जब हमें फिजिकली राउटर को एक्सेस करना है। कंसोल केबल से केबल निकाल के अपने लैपटॉप पे कनेक्ट करूंगा, तब मैं लैपटॉप मतलब राउटर के पास ही बैठा होऊंगा। तो कंसोल पोर्ट हम लोग यूज करते हैं, तो कंसोल पोर्ट के बारे में बात नहीं करेंगे। तो अब हमारा मैनेजमेंट पोर्ट डेडिकेटेड होता है, तो हम क्या करेंगे, हमारे पास एक स्विच होगा, we will take a switch. Suppose मैंने एक स्विच ले लिया, this is my switch. Switch पे भी बहुत सारे पोर्ट बने होंगे, आपको पता है स्विच में बहुत सारे पोर्ट्स होते हैं। तो मैं मैनेजमेंट ट्रैफिक यानी जो मैनेजमेंट है, यहां से केबल निकालूंगा, यहां से ग्रीन ले लेते हैं, मैं यहां से केबल निकालूंगा मैनेजमेंट से और मैं एक स्विच के किसी पोर्ट पे लगा दूंगा और इस मैनेजमेंट पोर्ट पे एक आईपी दे दूंगा ten dot one dot one dot one, right. और ये जो गीगाबिट जीरो बाई जीरो मान के चलो यहाँ पे आपका एक इंटरनेट कनेक्टेड है, this is the I S P, ये मेरा इंटरनेट है। तो अब इंटरनेट के लिए इंटरनेट वाला क्या करेगा, केबल देगा आपको, तो उस केबल को मैंने लगा दिया गीगाबिट जीरो बाई जीरो पोर्ट पे, ठीक है। इंटरनेट से एक कनेक्शन आया, मैंने उसको कहां पे लगा दिया, गीगाबिट जीरो बाई जीरो पे। इसके ऊपर आईपी दे दी मैंने hundred dot one dot one dot one. Configuration कैसे करता हूँ बाद में, अभी थोड़ी देर में आएंगे उसके ऊपर, बट अभी मैं थोड़ा सा सेटअप बताता हूँ कि कैसे आपको सेटअप करना होता है। और, और आपका एक केबल निकल के आ गया गीगाबिट जीरो बाई वन से आपके स्विच के किसी एक पोर्ट पे। सपोज ये फास्ट इथरनेट या गीगाबिट जीरो बाई वन पोर्ट है, इस पे लगा दिया और आपके सारे यूजर्स जो हैं यहाँ कनेक्टेड हैं, इन पोर्ट से कनेक्टेड है ना। तो यहाँ पे नेटवर्क चल रहा है one ninety two one sixty eight ten dot zero slash twenty four का नेटवर्क। तो आपने इस राउटर के इसके ऊपर आईपी दे दिया one ninety two one sixty eight ten dot one दे दिया, और बाकी जितने भी सिस्टम होंगे उनको आपने ten dot two ten dot three अपॉट ऐसे दे दिया आपने। तो अगर मान के चलो कि मुझे इस राउटर को टेलनेट करना है, सपोज एक यहाँ पे मेरे पास एक आईटी का बंदा बैठा हुआ है, this is a IT guy जो कि एक लैपटॉप लेके बैठा हुआ है। तो ये अगर राउटर को टेलनेट करेगा, टेलनेट तो आईपी क्या देगा, ten dot one dot one dot one दे दिया। तो ट्रैफिक इसका यहां से गया, यहां से निकल के चला गया, और यहां से आपका सारा मैनेजमेंट का ट्रैफिक आ रहा है। और किसी यूजर को अगर इंटरनेट एक्सेस करना है तो ट्रैफिक यहां से जाएगा और यहां से निकल जाएगा। तो मतलब आपका जो डेटा पाथ है वो एक सेपरेट पाथ हो गया और मैनेजमेंट पाथ क्या हो गया, सेपरेट हो गया।
जिसमें आपका जो कह लो कि जो प्रोसेसिंग हो गई वो डिफरेंट हो गई, यानी आपका एक सिंगल पाथ की जगह दो सेग्रीगेट कर दिया। अब आपका डेटा जो यूजर का डेटा है और मैनेजमेंट का जो डेटा है वो मिक्स नहीं हो रहा है, एक पाथ से नहीं जा रहा है। तो आजकल इस तरह से नेटवर्क को डिजाइन किया जाता है। मैंने कई लोगों को देखा है वो मैनेजमेंट पोर्ट को होते हुए भी वो मैनेजमेंट पोर्ट पे कोई भी कन्फ्यूजन नहीं करते, वो डेडिकेटेडली जैसे ये इंटरफेस लगा इसी के ऊपर आईपी, इसी आईपी पे पर हिट मार रहे हैं। तो अगर मैं एक अटैकर हूं और मुझे थोड़ा बहुत टेक्निकल साउंड मेरा अच्छा है, चाहे भले ही मैं किसी अदर डिपार्टमेंट पे हूं, और मुझे पता लग गया कि राउटर पे टेलनेट कॉन्फ़िगर किया हुआ है, मैं राउटर का easily user name password grab कर सकता हूं। और मुझे यूजर नेम पासवर्ड मिल गया तो मेरा फिर मेरा मैं राउटर का ऐसा हल कर सकता हूं जो मुझे पता है मैं पूरा अपने कंट्रोल में ले सकता हूं। क्योंकि आप मैनेजमेंट पोर्ट को यूज नहीं कर रहे हो, अपने डेटा पोर्ट और मैनेजमेंट पोर्ट वही एक ही पाथ से दे रहे हो, तो कोई अटैकर अगर पैकेट को कैप्चर करा और मैनेजमेंट ट्रैफिक कैप्चर कर लिया और उसके हाथ में यूजर नेम पासवर्ड लग गया तो राउटर को कॉम्प्रोमाइज कर सकता है। तो दैट इज अ रीजन हम लोग हमेशा मैनेजमेंट पोर्ट को सेपरेट रखते हैं। तो कभी भी आप देखेंगे तो, और मैं आपको दिखा दूं गूगल पे जाके इस इमेज को कि, अ, router, Cisco router, router management port, image पे चले जाओ, यहाँ पे नहीं दिया रखा कि management port in Cisco switch are they are really physical port. रुक जाओ एक मिनट, होल्ड करो एक मिनट, देखते हैं एक बार यही है क्या? हाँ यही वाला है। ये जो देख रहे हो येलो वाला, कलर चेंज कर देते हैं ब्लैक, ये येलो वाला देख रहे हो, येलो वाला जिसमें किया, ये आपका मैनेजमेंट पोर्ट है। और ये जो देख रहे हो आप, ये आपका कंसोल पोर्ट है। ये मैनेजमेंट पोर्ट, ये कंसोल पोर्ट, बाकी ये सारे, ये बेसिकली स्विच है, ये राउटर नहीं है, दिस इज स्विच, सिस्को का स्विच है। मैं राउटर देख रहा था तो राउटर का भी सेम ही मिलेगा, स्विच और राउटर में ये देखो यहाँ पे ये भी स्विच है। तो this is the yellow portion is the management port, ये मैनेजमेंट पोर्ट है और ये आपका कंसोल पोर्ट है, और बाकी ये आपके जो दूसरे इंटरफेसेस है दीज आर लाइक दिस. तो ये तो राउटर नहीं है, सिस्को का स्विच है, तो राउटर को भी एक बार देख लेते हैं, इमेज मिल जाएगा आपको। एक सेकंड, इस इमेज को ओपन करते हैं थोड़ा सा, image open in new tab, इसमें नहीं है, ठीक है, ये पुराना राउटर है। राउटर कौन सा है देखो यहाँ पे 1941 सीरीज का राउटर है, यानी इसको बोलेंगे हम 1900 सीरीज राउटर।
अगर 41 जो है that is a 19xx, मतलब यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, बट 19 का मतलब है अगर ये चार डिजिट में है that is a 1900 series router. And we have gigabit 0 by 1 port, we have gigabit 0 by 2 port. This is the aux port and this is the manage console port. तो ऑक्स पोर्ट हमारा मैनेजमेंट के लिए यूज होता था पहले के टाइम पे, रिमोटली एक्सेस करने के लिए। तो हम इसके ऊपर IP ADDRESS दे देते हैं और हमें इसको रिमोटली एक्सेस करने के लिए मिल जाता है। तो पहले जो मैनेजमेंट पोर्ट था दैट इज ऑक्सिलरी पोर्ट, इससे आप स्विच पे कनेक्ट करते हो, इसके ऊपर एक आईपी दे देते हो, तो उसी आईपी पे हिट मारते हो, तो आपका डेटा ट्रैफिक अलग हो गया, सॉरी मैनेजमेंट ट्रैफिक अलग हो गया और डेटा ट्रैफिक ये वाला हो गया। तो gigabit port, fast ethernet port, these are data port बोलते हैं उनको। Management port, aux port, these are management port. तो पहले ऑक्स पोर्ट होता था, वो हटा के इसको अब मैनेजमेंट पोर्ट बना दिया है, ठीक है। चाहो तो आप देख सकते हैं एक बार और इमेज देखना तो मिल जाएगा, ठीक है। तो कुछ डाउट है यहाँ तक? Anyone, any doubt till the point? बोलिए Mohammad ji, Abhijeet, any how, any doubt till the point?
नहीं sir.
Clear है हो रहा है, समझ में आ रही चीजें?
Yes sir.
Okay great. Now अब क्या करते हैं कि देखो मेरे पास तो कोई ऐसा फिजिकल राउटर नहीं है, तो मुझे इस चीज़ों को प्रैक्टिकल करना है। So how can I do that? So will go to my packet tracer. So in this packet tracer we will make a lab. I will make a lab. तो कैसे लैब बनाएँगे हम लोग? तो बेसिकली हम क्या करते हैं, कुछ एक छोटा सा लैब सेटअप बना देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पहले एक राउटर लूँगा। यहाँ पे राउटर देखो बहुत सारे राउटर्स हैं, 4331, 4321, 1941, 2901। तो मैं 1941 राउटर जो अभी मैंने आपको पिक्चर दिखाया था, अ, मैंने डिलीट कर दिया क्या? अ, एक सेकेंड, 1941 देख रहे हो, यही वाला राउटर आपके इस पैकेट ट्रेसर में भी है, nine four one one, nine, one nine four one. तो यही राउटर ले लेते हैं हम लोग। अब आप बोलोगे सर वो तो चकोर था, ये गोल है। ये राउटर का आइकन ऐसे ही हमें, आ, मतलब हमें मेंशन होता है इसके अंदर। जब हम लोग डायग्राम में जब भी राउटर को रिप्रेजेंट करते हैं डिजिटल सर्कल, ठीक है, बट राउटर कभी गोल नहीं होता, ठीक है। तो ये राउटर है हमारा। तो अब मैं राउटर का क्या करते हैं, इसको एक स्विच से कनेक्ट कर लेते हैं। तो हमें एक स्विच लेना होगा, तो यहाँ पे आप जाओगे, यहाँ पे एक स्विच है, ये 2960 स्विच, इसको ले लेते हैं हम लोग।
ठीक है। और इस स्विच से हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि ये डेटा पोर्ट है तो मैं यहाँ से केबल लूंगा, ये थर्ड नंबर वाला केबल। अभी मैंने केबल पढ़ाया नहीं है तो एक दो दिन वेट करो, केबल भी पढ़ाऊंगा। तो सबसे पहले जो थर्ड नंबर वाली केबल है ये है कॉपर स्ट्रेट केबल। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और कितना पोर्ट है, गीगाबिट जीरो बाई जीरो पोर्ट है, zero by zero by one port है। देखो ऑक्सिलरी पोर्ट भी है, ठीक है। अभी करते हैं इसको भी। तो गीगाबिट जीरो बाई जीरो पे चलते हैं और इसको कनेक्ट कर देते हैं गीगाबिट जीरो बाई वन पोर्ट से, स्विच के कनेक्ट हो गया, नंबर भी यहाँ पे मेंशन हो रहा है। और इस स्विच से हम लोग क्या करते हैं, कुछ कंप्यूटर्स कनेक्ट कर लेते हैं। तो तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे कंप्यूटर आ रहा है, पीसी आ रहा है, इनको ड्रैग कर लेते हैं। एक, इसका नाम हम कर देते हैं PC one, PC two, PC three, PC four, चार हम पीसी ले लेते हैं, ठीक है। इनको भी कनेक्ट करेंगे। तो कनेक्ट करने के लिए आप क्या करो गाइस, ये सबसे पहले जो ऑटो केबल सिलेक्शन है इस पे चले जाओ डायरेक्टली, यहां से कनेक्ट कर लो ऐसे, वन टू, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे थ्री फोर, कनेक्ट हो गया। अभी हमने राउटर पे सेटअप करना है, ठीक है, थोड़ी देर रुक जाओ। अब हम कंप्यूटर्स के ऊपर आईपी हम बाद में देंगे, पहले हम राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और थोड़ा सा यहाँ कर लेता हूँ। तो मुझे एक लैपटॉप चाहिए होगा, I will make a laptop. तो लैपटॉप भी ले सकता हूँ, डेस्कटॉप भी। हम यहाँ पे लैपटॉप ले लेते हैं, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे आ रहा है सेकंड पे लैपटॉप, इसको एक्सपेंड कर लो यहाँ से। सपोज ये आईटी का लैपटॉप है तो यहाँ पे नाम भी चेंज कर सकते हो, IT PC, IT laptop, whatever, ठीक है। तो यहाँ पे आईपी लैपटॉप आ गया। अब इस आईपी लैपटॉप को कैसे कनेक्ट करेंगे, तो हमें कंसोल केबल चाहिए होगा। तो ये सेकंड नंबर वाला देख रहे हो, कंसोल केबल है, ये सेकंड नंबर वाली केबल, केबल पे क्लिक करना है, सेकंड नंबर पे आ रहा है कंसोल केबल, इस पे क्लिक किया आपने, यहाँ पे चले गए। अब यहाँ पे यूएसबी वाला ये कंसोल केबल है, no, this is not a USB console cable, this is a RS. देखते कनेक्ट करोगा क्या बोल रहा है, the cable can not be connected this port, क्योंकि ये जो केबल है this is the this is not a USB port cable, ये हमारा डीबी नाइन कनेक्टर वाला केबल है। कैसा होता दिखा देता हूं, डीबी नाइन कनेक्टर कंसोल केबल, ये वाला केबल है जिसकी बात अभी मैं कर रहा हूं। दिस इज द, पहले ये वाले के पोर्ट आते थे और इसमें तो ये वाला जो है लैपटॉप में तो ये वाला पोर्ट होता नहीं था, पुराने लैपटॉप जाओ तो उस पर मिलेगा, लेकिन आजकल जितने भी ट्रेडिशनल लैपटॉप है उस पर ये वाला पोर्ट नहीं मिलेगा, बट आपको सिस्टम पे मिलेगा ये पोर्ट। तो सिस्टम पे जो डेस्कटॉप मशीन है उस पर लगाओगे ये वाला पोर्ट, और ये वाला port obviously console cable port पे लगाओगे। यहाँ पे जो पोर्ट दिया हुआ है, ये जो कंसोल पोर्ट है, ये यूएसबी वाला नहीं है, ये DB9 वाला ही है। तो DB9 इस लैपटॉप में, पुराना लैपटॉप है तो इसमें है। तो RS-232 को भी हम DB9 बोलते हैं। ये जो आप पोर्ट देख रहे हो, अगर मैं बोलूं RS-232 port, RS-232 port in laptop, तो पहले कैसे होता है दिखा देता हूं। इमेज पे चलो, क्लिक, ये वाला देख रहे हो आप, ये एक पोर्ट है, ये वाला, ये वाला, ये रहा, दिस वन, कलर चेंज करता है, ये वाला, ये, अरे यार कलर, ये वाला पोर्ट, ऐसा पोर्ट होता था लैपटॉप में पहले। अभी कौन आया, रैपी होगा मेरे ख्याल से, लेट मी, ठीक है। तो ये वाला पोर्ट है हमारा, ठीक है, RS-232 वाला। तो बेसिकली अभी जो हमारे पास ये जो लैपटॉप है, तो हम RS-232 port पे लगाएंगे, और राउटर के हमें कंसोल पोर्ट पे लगाना है, ऑक्सिलरी पे नहीं लगाओगे। You will make them in a console port. लग गया। मैं राउटर पे बैठा हूं सामने, राउटर मेरा फिफ्थ फ्लोर पे लगा हुआ है सर्वर रूम में, मैं वहीं पे बैठा हूं। I am sitting on the fifth floor, suppose this a fifth floor. चलो इसको सेग्रीगेट कर लेते हैं। सारे फिफ्थ फ्लोर पे लगे हुए हैं। ये हमारे ग्राउंड फ्लोर के मशीन है, ये भी हमारे ग्राउंड फ्लोर से केबल आ रही है, अपने केबल पे लग रही है, ठीक है, डेस्क पे बंदे बैठे हुए हैं। सो, अब हम क्या करेंगे, इस राउटर, इस लैपटॉप से इस राउटर को एक्सेस करेंगे। अभी हम आई वगैरह बाद में देंगे, पहले हम देखते हैं कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, किस तरह से हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। सो, आप लैपटॉप में अगर हमें एक्सेस करना तो मैंने आपको बताया था हमें एक एप्लीकेशन चाहिए होता है पुट्टी, बट यहाँ तो कोई पुट्टी होगा नहीं क्योंकि डमी डिवाइस है। तो यहाँ पे क्लिक करोगे अब आप डेस्कटॉप पे, ऊपर डेस्कटॉप आ रहा है, इस पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आता है आपका टर्मिनल, यहाँ पे आपका आ रहा है टर्मिनल और एक कमांड प्रॉम्प्ट। आपको कमांड प्रॉम्प्ट पे नहीं जाना है, आपको टर्मिनल वाले इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना है। टर्मिनल मतलब पुट्टी, वो है जो पुट्टी का टर्मिनल होता है उसी को हम टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है। तो मैं इस पे क्लिक करूंगा टर्मिनल पे, कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, आपको ओके पे कर देना। तो ये आपके पास ये लैपटॉप से क्या आ गया, राउटर का कंसोल आ गया, ये राउटर का कंसोल आ गया आपके पास। तो जब आप राउटर को फर्स्ट टाइम एक्सेस करते हो तो कह रहा है would you like to enter initial configuration dialog.
राउटर आपको पूछ रहा है कि क्या आप इस डायलॉग बॉक्स को यानी इस राउटर को इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हो, तो आप अगर यहाँ पे येस करोगे तो राउटर विल प्रॉम्प्ट यू, मेरा Hostname ये कॉन्फ़िगर करो, मेरे ऊपर IP ADDRESS कॉन्फ़िगर करो, मेरे पास Clok Set करो। मीन राउटर विल प्रॉम्प्ट यू कि आपको ये ये कॉन्फ़िगर करना है। बट मैं चाहता हूँ कि नहीं यार, मैं राउटर को अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर करना चाहूँ, तो मैं यहाँ पे नो करूंगा। अगर आप येस कर दोगे तो फिर बाहर नहीं आ पाओगे जब तक आप पूरी कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट नहीं करोगे। तो हमें ज़रूरी नहीं है कि हमने सारे ही कॉन्फ़िगरेशन करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर करेंगे। तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। ये राउटर का एक्सेस आ गया, ठीक है। कैसे आया, बहुत इजीली है, कर लेना, आ जाएगा। अब मैंने जो आप लोगों को फाइल भेजी है ड्राइव आपको जो ग्रुप में, तो आपको ये फाइल मिलेगी। इसके 80 नंबर पेज पे आना है आपको, 80 नंबर पेज पे आना है। या आप अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको चैप्टर 6 मिलेगा, राउटर कॉन्फ़िगरेशन। बहुत बढ़िया मुझे ये बुक लगा, हालांकि मैंने बुक पढ़ा भी नहीं है, बट मैंने जितना पढ़ा थोड़ा बहुत 5-10 मिनट निकाल के, तो मुझे ठीक लगा, वैल्यूएबल चीज़ लगी है। और सिस्को का ही ये बुक है, तो ज़रूरी नहीं है यार बुक के अंदर जितनी कॉन्फ़िगरेशन सब आपको करनी है, जो नेसेसरी है वो हम करेंगे और वो हम सीखेंगे। तो आपके पास ये बुक रहेगा तो कमांड्स आपको इजीली मिल जाएगा, आप कमांड देख देख के भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको अगर यहाँ पे राउटर की कॉन्फ़िगरेशन पे जाऊंगा तो यहाँ पे ये सारी कॉन्फ़िगरेशन मैं कर सकता हूँ, ये सारी मैं दिखाऊंगा कैसे करें। थोड़ा नीचे आते हैं यहाँ पे, तो ये सारी कॉन्फ़िगरेशन अभी हम करेंगे, थोड़ी देर रुको। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राउटर के मोड की। सबसे पहला मोड होता है आपका ये मोड। जब भी आप राउटर को फर्स्ट टाइम एक्सेस करते हो, you will land on this mode, and this mode is called a user mode या user exec mode. User exec, E S E C, exec mode भी बोलते हैं, या this is the user mode. तो मैं देखो अगर ध्यान से, तो मैं कौन से मोड पे लैंड हुआ हूं, यूजर एग्जैक मोड पे। This is the user mode. इसके बाद जो अगला मोड होता है जिसे बोलते हैं हम privilege mode. Privilege privilege mode, privilege mode अगर आपका हैश लिखा आता है तो, तो प्रिविलेज मोड पे कैसे आओगे, आपको कमांड टाइप करना है यहाँ पे इनेबल, जो आपका यूजर मोड है यहाँ पे कमांड टाइप करना आपको इनेबल करके एंटर मारोगे, you will mode, you will land this mode. तो just go to your and type enable enter. कौन से मोड पे आ गए? प्रिविलेज मोड। तो इस मोड को क्या बोलते हैं? प्रिविलेज मोड बोलते हैं। तो this is a privilege mode. इसके बाद अगला होता है, अगर आपको राउटर लिखा हुआ आता है यहाँ पे और यहाँ पे कॉन्फ़िगर लिखा होता है, कॉन्फ़िग लिखा आता है, that mean it's a global configuration mode. देखो अगर आप CCNA का सर्टिफिकेशन देते हो ना, एग्जाम देते हो, तो डियर जो मैं बोलता हूं ना सिर्फ उसको फॉलो कर लो। मैं गारंटी लेता हूं इस चीज की, आपका एग्जाम सिस्को का जो ऑफिशियल सर्टिफिकेशन है आप पास कर जाओगे। ठीक है, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने CCNA का एग्जाम दिया है और उन्होंने क्लियर किया।
कितना फी होता है उसका एग्जामिनेशन का?
एग्जाम की फीस ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड।
एक ही बार मिलता है मौका ना?
एक ही बार मौका मिलता है, लेकिन एक ही बार बहुत इनफ होता है, इतना इजी एग्जाम होता है। इजी तब होगा जब आप पढ़ोगे। तो मैं जो चीज ऑनलाइन ऑनलाइन होता है, सेंटर में भी जाके दे सकते हो, ऑनलाइन दे सकते हो।
एग्जाम कैसे ऑनलाइन होता है या सेंटर में होता है?
सर्टिफिकेशन के लिए हम बाद में बात कर लेंगे, मैं बता दूंगा कैसे आपको देना होता है। जब आप पहले कोर्स को कर लो उसके बाद देखते हैं। तो नाउ अब देखो, तो यहाँ पे आपका अगर कॉन्फ़िग लिखा आता है that is a global configuration mode. ठीक है, तो इसको ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड बोलते हैं। अगर आपको यहाँ पे राउटर कॉन्फ़िग और ये IF लिखा आता है हाइफन देके, दिस इंटरफेस मोड, इसको बोलते हैं इंटरफेस मोड। तो देखो एग्जाम में ना आपके पास ये वाला ऑप्शन होगा, ये दिया होगा क्वेश्चन के अंदर, और आंसर के अंदर is it user mode, is it privilege mode, is it global configuration mode, is it interface mode, चार ऑप्शन देंगे, क्वेश्चन ये होगा। तो right answer is interface mode. पता होगा तभी कर पाओगे। तो ये आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकता, बट नाइन्टी परसेंट चांस है ये क्वेश्चन आ सकता है आपके मोड के बारे में। ठीक है, तो एक नंबर का एग्जाम आपका पास हो गया। तो बहुत सारी सिंपल एग्जाम होता है, ठीक है, क्योंकि लास्ट वीक मेरे को एक स्टूडेंट ने फ़ोन करके उसका बेसिकली उसने मुझे मतलब फीडबैक दिया कि उसका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था, उसने क्लियर कर लिया है, और जो मैंने बताया था एटी परसेंट उसका मतलब उसी में से ही आया था। तो और एटी परसेंट मार्क बहुत होता है एग्जाम को क्लियर करने के लिए, ठीक है, eighty, eighty percent, five, five percent की रिक्वायरमेंट होती है। अब अगर हंड्रेड परसेंट का अगर आपका एग्जाम है तो आपको पासिंग मार्क्स चाहिए होते हैं एटी टू एटी फाइव, ध्यान रखना, इट्स अ पासिंग मार्क। तो पासिंग मार्क्स की अगर एवरेज एटी टू एटी फाइव परसेंट रखा हुआ है हंड्रेड में से, दैट मीन इजी एग्जाम है तभी तो रखा हुआ है ना। अगर हार्ड एग्जाम होता तो रेशो रखते फिफ्टी सिक्सटी व्हाटएवर, पता रेशो इज एटी फाइव परसेंट। तो अगर आपके हंड्रेड में से सत्तर नंबर आते हो fail, means you have to attend again. तो मेरे ख्याल से सिस्को एक अटेम्प्ट और देता है, पहले एक अटेम्प्ट होता था लेकिन आपके पास एक अटेम्प्ट और होता है, बस दो अटेम्प्ट में फेल हो गए तो बीस हजार रुपये पानी, पर दो अटेम्प्ट बहुत होता है, एक अटेम्प्ट ही बंदे पास हो जाते हैं, ठीक है, इतनी इतने एग्जाम इजी होता है। तो बात की बात करेंगे हम लोग उस चीज़ के बारे में, कैसे एग्जाम करना और एग्जाम देने से पहले क्या क्या चीज़ें आपके दोबारा से रिवीजन करना है। चलो, तो ये हमारे मोड है, ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड बोलते हैं इसको हम लोग, ये वाला ये इंटरफेस मोड होता है। थोड़ा सा और नीचे आते हैं और भी मोड के बारे में थोड़ा देखते हैं।
अगर आपको राउटर कॉन्फ़िग सब इंटरफेस, मैं दिखाऊंगा सारी चीजें, ये सारे मोड दिखाऊंगा आप लोगों को, तो इसको बोलते हैं हम सब इंटरफेस मोड। इन इंटर, इन मोड्स पे कैसे आया जाता है और हर मोड के ऊपर हम कुछ ना कुछ कॉन्फ़िगर करेंगे तो बात में देखेंगे। एक होता है हमारा राउटर का कॉन्फ़िग लाइन, इसको बोलते हैं हम लाइन मोड। एक होता है configure hyphen router, it's a router configuration mode. तो these are the different different mode. तो ये बुक के अंदर आपको मिलेगा, चाहो तो नोट्स बना लेना इसका, ठीक है। नाउ अगर आपको ये जो पहला मोड होता है limit viewing the configuration, you can not make changes in this mode, क्या बोल रहा है ये? अगर आप इस मोड पे हो तो आपको लिमिटेड एक्सेस मिलता है कॉन्फ़िगरेशन का, और आप राउटर को you can not make changes in this mode, आप राउटर को चेंज नहीं कर सकते कोई कॉन्फ़िगरेशन वगैरह इस मोड के अंदर। आप यहां पे सिर्फ चीजें देख सकते हो, कुछ इंफॉर्मेशन अगर राउटर की देखना चाहते हो तो इस मोड पे देख सकते हो। अगर आपका ये मोड है हैशिंग मोड, तो in you can see the configuration, move the make changes, आप कुछ कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हो राउटर की। इस मोड के ऊपर राउटर की कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं देख सकते, इस वाले फर्स्ट वाले मोड पे you can not see any configuration viewing, कह रहा लिमिटेड कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हो, देख पाओगे but limited. But in this mode you can see all the information of the router, और राउटर को चेंज भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो इस मोड पे कैसे जाते हैं, इस मानी अगर मैं इस मोड से इस मोड पे आना चाहूं तो कैसे आऊंगा, तो थोड़ा सा नीचे आते हैं। अच्छा ठीक है, यहां पे आपको क्या टाइप करना है, इनेबल कमांड टाइप करना है। यहां पे क्या टाइप करना है, एक मिनट देना, ये एक सेकेंड रुको, इस पे लिखने का भी आएगा ना, लेट मी देखते हैं यहाँ पे आता है कि नहीं आता है। हाँ आ तो गया, ठीक है, डिलीट। तो यहां पे आप क्या करोगे, यहां पे कमांड टाइप करोगे इनेबल। जैसे भी यहां पे इनेबल करके एंटर मारोगे तो आप कौन से मोड पे आ जाओगे, यहां मोड पे आ जाओगे। और इस मोड पे आपको क्या लिखना है, कॉन्फ़िगर टर्मिनल लिखना है। फिर आप कौन से मोड पे आ जाओगे, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ जाओगे। तो करके देख लेते हैं इस चीज को। तो हम राउटर पे चलते हैं और यहाँ पे टाइप करते हैं इनेबल। देखो आप इनेबल पे आ गए और यहाँ पे लिखता हूं मैं कॉन्फ़िगर स्पेस टर्मिनल और एंटर मारते हैं। तो मैं देखो कौन से मोड पे आ गया, this is the global configuration mode मैं आ गया। तो अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, कॉन्फ़िगर द Hostname. हाँ बार बार ऐसा आ रहा है हाईलाइट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कॉन्फ़िगर द Hostname. कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे, आपको ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर कमांड लिखना है Hostname, और क्या नाम रखना चाहते हो, सिस्को, तो सिस्को रख दोगे, सिस्को नाम हो जाएगा। तो आपके राउटर का नाम पहले राउटर था, जब आपने Hostname सिस्को दे दिया तो नाम क्या हो गया इसका, सिस्को। तो यही चीज हम करके देख लेते हैं। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे Hostname सिस्को, एंटर मार दिया। तो देखो राउटर का नाम अब क्या हो गया, सिस्को। अगर मैं बोलता हूं Hostname आर वन, एंटर, तो राउटर का नाम क्या हो गया, राउटर वन, यानी आर वन। आर वन का मतलब राउटर वन। तो you can change your name with the command hostname.
एक second, with the command Hostname. तो Hostname कमांड क्या होता है, आपको नाम को चेंज करने के लिए होता है। कह रहा है कॉन्फ़िगर द पासवर्ड, राउटर पे अगर पासवर्ड सेट करना हो तो कैसे करेंगे? तो पासवर्ड सेट करने के लिए कमांड होती है इनेबल पासवर्ड और उसके बाद पासवर्ड दोगे सिस्को। तो करके देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ इनेबल, स्मॉल में लिखते हैं इनेबल पासवर्ड, इनेबल पासवर्ड। क्या पासवर्ड रखना है? अच्छा थोड़ा ना कलर चेंज कर देते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन थोड़ा सा मैं चेंज करता हूँ। गिव मी सेकंड गाइस। हाँ, अपने पैकेट ट्रेसर में चलते हैं। यहाँ पे मैं ऑप्शन पे आता हूँ, प्रेफरेंसेस पे आता हूँ और यहाँ पे मैं फॉन्ट पे आ जाता हूँ। कलर, यहाँ पे कलर सेक्शन मिलेगा आपको पैकेट ट्रेसर के अंदर। कलर सेक्शन कह रहा है कि जो आपके राउटर का टेक्स्ट है वो ब्लैक कलर में आ रहा है और राउटर का जो बैकग्राउंड है वो व्हाइट कलर में, ठीक है। बट पीसी का अगर मैं बात करूं तो पीसी का भी व्हाइट कलर में आपका टेक्स्ट आ रहा है और ब्लैक कलर का आपका बैकग्राउंड आ रहा है। तो मुझे पीसी का चेंज करना है ना, पीसी का कंसोल टेक्स्ट क्या आ रहा है, व्हाइट आ रहा है। तो मैंने पीसी से ही तो एक्सेस किया हुआ है, लैपटॉप ही तो है मेरा, दिस इज माई लैपटॉप, अरे हटाओ, दिस इज माई लैपटॉप। और कंसोल पे जाते हैं, ओके करते हैं, तो कलर बैकग्राउंड ब्लैक आ रहा है, टेक्स्ट व्हाइट आ रहा है। तो एक काम करते हैं, टेक्स्ट का कलर ब्लैक कर लेते हैं और बैकग्राउंड कलर व्हाइट करते हैं, तो थोड़ा सा आपको अच्छा लगेगा देखने में। तो फिर से मैं ऑप्शन पे जाऊंगा, प्रेफरेंसेस पे आऊंगा, फॉन्ट पे चला जाऊंगा, पीसी का टेक्स्ट कलर मुझे क्या चाहिए, ब्लैक, और पीसी का बैकग्राउंड कलर क्या चाहिए, white, and apply and cross करो, टर्मिनल, ओके। नाउ अब थोड़ा सा समझ में आएगा अच्छे से, ठीक है। तो यहां पे मैंने टाइप किया इनेबल और उसके बाद पासवर्ड, और क्या पासवर्ड रखना है, मैंने रखा Cisco at the rate one two three और एंटर मार दिया। अब मैं यहां से एग्जिट करता हूं, मैं वापस से यहां से भी एग्जिट करता हूं। तो मैं वापस दो बार मैंने एग्जिट किया, तो पहली बार मैंने जब एग्जिट किया, कमांड दिया, तो मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड से बाहर आ गया। अगर मैं यहाँ पे एग्जिट लिखता हूँ, एग्जिट ई एक्स आई टी भी नहीं लिखा मैंने, एग्जिट शॉर्ट फॉर्म में लिखा, तो कॉन्फ़िगरेशन मोड से बाहर आके मैं आ गया प्रिविलेज मोड पे। फिर मैंने यहाँ पे भी एग्जिट लिखा, ई एक्स आई टी लिखता हूँ, मैं टी मैंने छोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं। तो वापस मैं कहाँ पे आ गया, यहाँ आ गया। लेकिन अब मैं अगर यहाँ पे इनेबल टाइप करूंगा, अब मुझसे ये पासवर्ड पूछेगा। तो पासवर्ड हमने क्या रखा था, Cisco at the rate one two three. आपको पासवर्ड टाइप होता हुआ नहीं दिखेगा। एंटर मारा तो वापस से प्रिविलेज मोड पे आ गया। फिर से यहाँ पे मैं एंड करता हूँ, गड़बड़ कर दिया हमने, यहाँ पे एंड नहीं करना था, हमें एग्जिट करना था।
तो यहाँ पे मैंने एग्जिट लिखा और एग्जिट और एंटर मार दिया। तो यहाँ पे मैं वापस से इस पे आ गया, फिर से इनेबल करेंगे और एंटर मारेंगे तो पासवर्ड पूछेगा Cisco at the rate one two three. तो मतलब पासवर्ड सेट करने के लिए होता है। लेकिन इस पासवर्ड को मैं देख सकता हूँ कि मेरा मैंने जो इनेबल के ऊपर जो पासवर्ड सेट किया है वो क्या सेट किया है वो मैं देख सकता हूँ। कैसे देखूंगा? आप प्रिविलेज मोड पे ही रह के आपको कमांड देना है पे show space R U double N, tab मार देना। आपके कीबोर्ड में टैब बटन होता है ना, टैब मार देना। तो running configuration, show running configuration का मतलब है कि जो भी मैंने अभी कॉन्फ़िगरेशन किया है राउटर पे, जो भी रनिंग कॉन्फ़िगरेशन है वो मुझे शो करो। मैं यहाँ पे एंटर मारूंगा तो वहाँ पे राउटर की पूरी कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, बट मुझे एक सेक्शन देखना है यहाँ पे इनेबल पासवर्ड। तो यहाँ पे पासवर्ड क्या लिखा रहा है, Cisco at the rate one two three. यानी किसी को अगर प्रिविलेज मोड का एक्सेस आ गया, कोई बंदा प्रिविलेज मोड पे आ गया, उसने कमांड दिया शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन, तो इनेबल का पासवर्ड उसको पता लग जाएगा। मान के चलो आपका एक जूनियर है जो राउटर पे काम करना चाहता है, तो आपको क्या किया आपने उसको, आपने बोला ठीक है मैं कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए मैं आपको अलाउ कर देता हूं, बट आपने उसको इनेबल का पासवर्ड नहीं बताया। आपने ये टाइप किया इनेबल और आपने खुद से पासवर्ड टाइप किया Cisco at the rate one two three, access आ गया और आपने अपने जूनियर को हैंड ओवर कर दिया। जूनियर स्मार्ट था, उसने कमांड दिया शो रनिंग और एंटर मार दिया, उसको पासवर्ड पता लग गया इनेबल का। तो इनेबल का पासवर्ड हम सिक्योर भी कर सकते हैं। कैसे सिक्योर कर सकते हैं? अगली कमांड है हमारी इनेबल सीक्रेट। आप इनेबल में जहां पे आपने लास्ट टाइम पासवर्ड दिया था, आप वहां पे क्या यूज करें, सीक्रेट कीवर्ड यूज करें। और सीक्रेट कीवर्ड को यूज करते हुए अगर मैंने सेम पासवर्ड रख दिया तो एक्सेप्ट नहीं होगा। तो अगर आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाऊंगा, कॉन्फ़िगर टर्मिनल, और मैंने यहाँ पे टाइप किया इनेबल, क्योंकि मैं राउटर पे जो भी कॉन्फ़िगर करूंगा मैं ग्लोबल कॉन्फ़िगर मोड पे आके इनेबल सीक्रेट कीवर्ड को यूज करूंगा मैं यहाँ पे सीक्रेट, और मैंने पासवर्ड दिया यहाँ पे suppose Cisco at the rate one two three. मैंने जो इनेबल का password Cisco at the rate one two three रखा, वही मैं इनेबल का सीक्रेट का पासवर्ड भी सेम ही रख रहा हूं और एंटर मारता हूं। यहां पे क्या बोल रहा है, the enable secret you have chosen is the same as the enable password. तो जो इनेबल का पासवर्ड है वही आप सेम इसका भी रखना चाहते हो। This not recommended, re enter the enable secret. तो कह रहा है कि दूसरा कुछ पासवर्ड रखिए, तो मैं इसका सिस्को ना रख, Cisco at one two three four कर देता हूं। तो मेरे दोनों ही पासवर्ड सेट हो गए, इनेबल का Cisco at the rate one two three है और सीक्रेट का Cisco at the rate one two three four है, दोनों ही पासवर्ड सेट हो गए। चेक करते हैं, show running configuration privilege mode पे, इनेबल सीक्रेट, जो पासवर्ड दिया था आपने Cisco at the rate one two three four, उसने इसको चेंज कर लिया, देखो इनक्रिप्ट कर दिया बेसिकली, आपके पासवर्ड को सिक्योर में सिक्योरली इनक्रिप्ट कर दिया, दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। बट जो सिस्को इनेबल का पासवर्ड है वो अभी भी मुझे डिस्प्ले हो रहा है। अब दोनों ही पासवर्ड सेट हो गए, ये वाला भी और Cisco at the rate one two three जो उसने कन्वर्ट कर दिया। तो कोई अगर पासवर्ड देखता भी है, उसको पता लगे सिस्को इनेबल का पासवर्ड क्या है, सिस्को वन टू थ्री, तो अब अगर इस पासवर्ड को आप डालोगे भी ना, एक्सेप्ट नहीं करेगा ये। इनेबल, मैं पासवर्ड दे रहा हूं C I S C O at the rate one two three, जो सिस्को पासवर्ड इनेबल का नहीं एक्सेप्ट किया इसने। पासवर्ड Cisco at the rate one two three four देंगे तो एक्सेप्ट करेगा। तो अगर दोनों ही पासवर्ड सेट कर रखे हैं आपने, हालांकि हम इस, इस इनेबल पासवर्ड हम सेट नहीं करते, जो ये वाला कमांड है हम कभी भी यूज नहीं करते। This command I will not use in production, we use this method. ये वाला मेथड कभी भी यूज मत करना, लेकिन दोनों तरीके आपको आने चाहिए। तो अगर आपने दोनों ही सेट कर दिए, ये वाला भी सेट कर दिया, ये वाला भी सेट कर दिया, सपोज आपने पासवर्ड रखा, इनेबल का पासवर्ड रखा आपने सिस्को और इसका पासवर्ड रखा आपने क्लास, तो जब इनेबल करके एंटर मारोगे पासवर्ड मांगेगा, अगर आप ये पासवर्ड दोगे आपका एक्सेप्ट नहीं करेगा, पासवर्ड आपका ये वाला लगेगा क्योंकि ये मोस्ट प्रिफरेबल है सीक्रेट वाला। तो आप अगर यहाँ पे शायद लिखा होगा, I don't know. और ये कमांड आपका दोनों राउटर में भी चलता है, स्विच में भी चलता है कमांड, ठीक है। तो हालांकि इसमें ये मेंशन नहीं कर रखा है कि इनेबल और सिस्को सीक्रेट में क्या डिफरेंट है, बट मैंने आपको बता दिया secret will be most preferable, ठीक है। इतनी चीज समझ में आई, यस और नो? आगे बढ़ते हैं फिर। क्लियर हो रही चीजें? हाँ जी, मुबारक, रैपी, अभिजीत, क्लियर हो रही चीजें?
Yes, yes sir.
बुक आपके पास मैंने शेयर किया हुआ है, इसको देख देख के आपको प्रैक्टिस भी करना है, ठीक है। चलो आगे आगे बढ़ते हैं। नाउ अब अगली कमांड देखते हैं क्या कर सकते हैं। अब यहां पे <clears throat> कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करते हैं, जैसे लाइन कंसोल का पासवर्ड, ठीक है। मतलब देखो अभी हम पासवर्ड की सेटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो पासवर्ड में जो अगली सेटिंग है that is a line console का पासवर्ड सेट करना है। कंसोल पोर्ट पे भी हमें पासवर्ड सेट करना है। तो देखो क्या होता है, मान के चलो कि आप क्या कर रहे हो, आपने अपने लैपटॉप पे जो भी कॉन्फ़िगरेशन किया, आप यहां से जो भी कॉन्फ़िगरेशन करके आप बाहर आ गए, एग्जिट कर दिया आपने, ठीक है, और आपने यहाँ पे क्रॉस कर दिया और अपना लैपटॉप को डिस्कनेक्ट किया केबल को, और आप चले गए घर। एक दूसरा बंदा अपना लैपटॉप लेके सर्वर रूम में जाता है। अ पर्सन जो कि सर्वर रूम में जाता है, उसको कंसोल केबल मिलता है, कंसोल केबल को अपने लैपटॉप से कनेक्ट करता है, राउटर के कंसोल पोर्ट पे कनेक्ट कर देता है और राउटर को एक्सेस करने की कोशिश करता है।
टर्मिनल ओके। तो राउटर का उसको क्या मिल गया, एक्सेस मिल गया। जहाँ पे आपने छोड़ा था वहीं पे सारी चीजें को डिस्प्ले हो रही है मुझे। अच्छा, इनेबल का पासवर्ड ये है, मतलब जो भी है, I can see everything directly. मैंने केबल लगाया, सारा कुछ मुझे दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर। जो, जो बंदा पिछला काम करके गया, क्या क्या काम करके गया, सब कुछ मैं देख पा रहा हूँ। तो कंसोल पोर्ट पे कोई भी लगाए और राउटर को एक्सेस कर ले, ऐसा थोड़ी करना है। तो हमें क्या करना है, कंसोल को सिक्योर करना है। कैसे करेंगे, तो मैं वापस से इसको थोड़ा सा अलग रखता हूँ और अपने लैपटॉप वाले गाय को ही जाता हूँ वापस से। हालाँकि काम मैं यहाँ से भी कर सकता था, इस वाले लैपटॉप से भी कर सकता था, बट नहीं, मैं इससे करूंगा। कंसोल पोर्ट पे लगा दिया। तो आपको कंसोल पोर्ट को भी सिक्योर करना है, तो कैसे करोगे, पहले आप इनेबल करो, पासवर्ड डालो Cisco at the rate one two three four enable का, कॉन्फ़िगर मोड पे जाओ, ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आपको कमांड क्या टाइप करनी है, लाइन कंसोल। और राउटर पे सिर्फ एक ही कंसोल पोर्ट होता है जिसका डिफॉल्ट नंबर होता है जीरो। अगर मैं यहां पे क्वेश्चन मार्क करूं ना, मिनिमम वैल्यू भी जीरो है, मैक्सिमम वैल्यू भी जीरो है। फर्स्ट लाइन नंबर, तो आपका नंबर क्या है, एक ही है, जीरो ही है, क्योंकि एक ही कंसोल पोर्ट है, the number will be always zero, keep in mind. अगर किसी राउटर पे दो कंसोल पोर्ट, मैंने आज तक नहीं देखा है, बट अगर होता है तो एक का जीरो होगा, एक का वन होगा, तो उस पर लिखा होगा कंसोल जीरो कंसोल वन। तो कंसोल वन पे भी पासवर्ड लगाना तो कंसोल वन पे लगाना, नंबर वो देना आपको। हालांकि मैंने अभी तक किसी राउटर पे दो कंसोल पोर्ट नहीं देखा। अगर होगा तो उसका नंबर वन होगा, एक का जीरो होगा, तो उसके ऊपर लिखा भी होगा पोर्ट के नीचे, जिसका जीरो नंबर पोर्ट और इसका वन नंबर पोर्ट, तो जिस पर भी पोर्ट पे आप लगाओगे उस पर कर सकते हो। बट मैं यहाँ पे लाइन कंसोल जीरो करूंगा, ठीक है। चलो पहले कमांड पे चलते हैं। कमांड क्या बोलता है, कमांड बोलता है पासवर्ड डाल दो। उसके बाद आपको पासवर्ड डालना है और आपको पासवर्ड क्या रखना है। यहाँ पे कंसोल का मतलब कंसोल, ये पासवर्ड है, कुछ भी रख सकते हो। Cisco at the rate one two three, this is a password, this is not a console. आपको पासवर्ड कंसोल नहीं लिखना है, आपको पासवर्ड, पासवर्ड क्या रखना है। तो यहाँ पे क्या है, इस पासवर्ड को कंसोल ही रखा हुआ है, लिखा है the console line mode password to console. तो मैं यहाँ पे पासवर्ड क्या रखना चाहता हूं, सिस्को एट द रेट, या फिर मैं पासवर्ड रखता हूं वन टू थ्री, एंटर। तो ये मैंने पासवर्ड वन टू थ्री रखा, उसने पासवर्ड कंसोल रखा हुआ था। कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे कंसोल टाइप नहीं करना है आपको, पासवर्ड क्या रखना है वो पासवर्ड आपको टाइप करना है। और कभी ऐसे पासवर्ड मत रख देना, थोड़ा कॉम्प्लेक्स रखना होता है, सोलह से अठारह करेक्टर का, जिसमें alpha numeric and case sensitive जो होगा वो मिक्स होगा, ठीक है। सो मैंने पासवर्ड क्या रखा कंसोल का वन टू थ्री। लेकिन ये पासवर्ड मुझसे कब मांगे, जब कोई लॉगिन करे कंसोल के थ्रू। तो मैं यहाँ पे कमांड दूंगा लॉगिन, मैंने दिया कंसोल का पासवर्ड जीरो सेट कर दिया, मतलब कंसोल का पासवर्ड किस पे, जीरो पे गया। मैंने बोला पासवर्ड मुझे वन टू थ्री रखना है, और ये वन टू थ्री पासवर्ड मुझसे कब मांगे, जब मैं कंसोल पे क्या करने की कोशिश करूँ, लॉग इन। ये कीवर्ड देना जरूरी है, लॉग इन नहीं दोगे तो पासवर्ड नहीं मांगेगा। अब अगेन यहां से एग्जिट करो, यहां से एग्जिट करो, यहां से अगेन एग्जिट करो, और अब एंटर मारो। Now it will prompt the password, now it will ask the password. तो अब अगर मैं कंसोल पे, अगर कोई अगर कंसोल केबल को कनेक्ट करता है और यहां पे जाता है और यहां पे एंटर मारता है, क्या मांग रहा है, पासवर्ड। पासवर्ड जब तक नहीं दूंगा वन टू थ्री एंटर मारूंगा तभी मैं लॉगिन कर पाऊंगा। फिर मुझे इनेबल का पासवर्ड देना है Cisco at the rate one two three four, गलत हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे लाइन कंसोल पे भी आप पासवर्ड लगा सकते हो। एग्जिट करो, ये इनेबल का अगेन देखो कहाँ पे आगे, फिर से वो कंसोल पे आगे पासवर्ड पूछ रहा है। तो जब तक आप पासवर्ड नहीं दोगे आप कंसोल का एक्सेस नहीं ले पाओगे। तो कंसोल को सिक्योर करने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं और ये हंड्रेड परसेंट आपको मिलता है, ठीक है। अब अगला आता है राउटर को टेलनेट करने के लिए। राउटर को टेलनेट करने के लिए तो राउटर को अगर मुझे रिमोटली एक्सेस करना है, राउटर को अगर मुझे रिमोटली एक्सेस करना है तो मुझे राउटर के ऊपर क्या करना होगा, वर्चुअल टर्मिनल क्रिएट करना होगा। और वर्चुअल टर्मिनल हम क्रिएट करते हैं जब मुझे राउटर को कैसे एक्सेस करना है, रिमोटली। मैं कहीं और बैठा हूं, राउटर कहीं और लगा हुआ है, मुझे राउटर को एक्सेस करना है तो मुझे राउटर के ऊपर क्या क्रिएट करना होगा, वर्चुअल टर्मिनल क्रिएट करना होगा। तो वर्चुअल टर्मिनल जब आप क्रिएट कर दोगे तो राउटर को आप क्या ले सकते हो, टेलनेट ले सकते हो फिलहाल के लिए। लेकिन टेलनेट इज नॉट सिक्योर, बाद में बात करेंगे। तो हम क्या करेंगे, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाएंगे, लाइन पे क्लिक करेंगे, लाइन लिखेंगे, नॉट क्लिक करेंगे, लाइन लिखेंगे। और मुझे वर्चुअल टर्मिनल बनाना है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा वर्चुअल टर्मिनल। पहले हमने लाइन कंसोल लिखा था, तो लाइन कंसोल का मतलब है मैं राउटर के कंसोल पोर्ट के ऊपर कॉन्फ़िगरेशन करने जा रहा हूं। बट अब मैं लाइन वीटीवाई लिख रहा हूं, मतलब मैं वर्चुअल टर्मिनल के ऊपर कॉन्फ़िगरेशन करूंगा, मतलब I will create a virtual terminal. Virtual terminal के बाद आपके पास आपको एक नंबर देना होगा, this is a zero and this is a four. Zero ही फोर का मतलब क्या है कि यहां पे मैक्सिमम फाइव यूजर साइमल्टेनियसली क्या कर सकते हैं, राउटर को एक्सेस कर सकते हैं। मतलब at the same time five user can access the router. अगर मैं बोलूं कि मुझे दस लोगों को एक्सेस देना है at the same time router के ऊपर दस लोग काम कर रहे हैं रिमोटली, तो मैं line V T Y zero two यहां पे नाइन दे दूंगा।
जीरो टू नाइन का मतलब है टोटल टेन पीपल। तो पहला बंदा जब रिमोट लेगा तो उसका लाइन वर्चुअल टर्मिनल उसको जीरो मतलब मिलेगा, दूसरा बंदा आएगा उसको वन मिलेगा, तीसरा बंदा लॉगिन करेगा उसको दूसरा टर्मिनल मिलेगा। यानी आप वर्चुअल टर्मिनल क्रिएट करते हो। देखो टर्मिनल क्या है, it's a console again, it's a console again, but it's a virtual console. ये जो आप लाइन कंसोल की बात करो, this is a physical console router का, but these are the virtual. जब आप राउटर को रिमोटली एक्सेस करोगे तो मींस वर्चुअली आप एक्सेस कर रहे हो। आप बैठे हो फर्स्ट फ्लोर पे या आप बैठे हो इंडिया में, आपका राउटर यूएस में रखा हुआ है और इंडिया से आप राउटर को यूएस से एक्सेस कर रहे हो, रखा हुआ है यूएस राउटर को जो यूएस में रखा हुआ है। तो जो आप राउटर को एक्सेस कर रहे हो, जो टर्मिनल आपके सामने मिल रहा है, इट्स अ वर्चुअल, क्योंकि आपके फिजिकली तो कनेक्ट नहीं हो ना आपके लैपटॉप से, आप तो राउटर के साथ वर्चुअली कनेक्टेड हो, तो जो टर्मिनल मिलता है that is a virtual terminal. Same ही होता है देखने में, virtual terminal physical terminal look like बिल्कुल same, but the concept virtual means if you are connecting with the remote site, if you are accessing your device via remotely, that's concept of virtual. When you sitting on your inside your cabin, मतलब सर्वर रूम में कैबिन में बैठे हुए हो आप और वहां पे आप राउटर को एक्सेस कर रहे हो, physically you are connected your device, that's a physical console, right. तो वर्चुअल टर्मिनल हम क्रिएट करेंगे, कितने वर्चुअली, वर्चुअल में कितने लोग एक्सेस कर पाए, तो फाइव पीपल, तो zero to four. If I want to two people can access, तो zero to one. I want four people can access at the same time, तो आई जीरो टू थ्री। पहला बंदा आएगा उसको जीरो टर्मिनल मिल जाएगा वर्चुअल, दूसरा आएगा उसको वन मिलेगा, तीसरा, तीसरा आएगा उसको दो मिलेगा, एंड चौथा आएगा उसको तीसरा वाला वर्चुअल टर्मिनल मिल जाएगा नंबर। और चौथा बंदा, एक पांचवा बंदा आएगा तो उसको नहीं मिलेगा क्योंकि कोई भी टर्मिनल फ्री नहीं पड़ा है। दिखाऊंगा करके वो सारी चीजें। उसके बाद आपको पासवर्ड सेट करना है, क्या पासवर्ड देना है, टेलनेट, यहाँ पे पासवर्ड टेलनेट दिया इन्होंने, कुछ भी रख सकते हो पासवर्ड, जैसे मैंने रखा था वन टू थ्री, आप कुछ भी रख सकते हो। It's a password and it's not a telnet. ऐसा नहीं कि पासवर्ड में आपको टेलनेट ही लिखना है, it's a password, you can give any Cisco at the rate one two three. पता नहीं सिस्को ने कैसा ये बना रखा है। हाँ, यहाँ पे लिखा हुआ है set V T Y password to telnet, ये कह रहा है कि ये पासवर्ड है, ठीक है, इट नॉट अ टेलनेट। उसके बाद फिर कब मांगे, जब आप लॉग इन करोगे। चलो करके देखते हैं इसको। I will go to my, अब इसको हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है अब हमें, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं, कंसोल पोर्ट पे कनेक्ट करते हैं, then again connect console port.
राउटर को एक्सेस करते हैं, यहाँ पे 1 2 3 enable Cisco at the rate one two three four, configure mode पे जाएँगे, कॉन्फ़िगर टर्मिनल, एड मारोगे। एंटर मारने के बाद अब आपको कहाँ पे जाना है, आपको लाइन वीटीवाई पे जाना है, वर्चुअल टर्मिनल 0। अब क्वेश्चन मार्क करो, मैक्सिमम 15। देखो ये जो राउटर है ये सिस्को का पैकेट ट्रेसर का राउटर है, it's a dummy device. The come जो लाइन नंबर है it's a limitation, but if you go to your real production router you can create thousands of virtual terminal. आप चाहते हो कि 100 लोगों को एक्सेस देना, यू कैन गिव, तो 0 टू 99 हो जाएगा। But this is the virtual router, this a dummy router you can say. So we have the 16 people. अगर मैं 0 टू 15 करता हूं दैट मीन 16 पीपल कैन मैक्सिमम जो इसके ऊपर एक साथ काम कर सकते हैं। But I say no, I just say 0 to 3 और 0 to 2 mean maximum 3 people can log in. But virtual terminal पे जब बंदा कोई लॉग इन करे उससे पासवर्ड पूछे तो मैं लिखूं पासवर्ड, क्या पासवर्ड रखना है, मैंने 111 रख दिया या 123 ही रख देते हैं, एंटर मार देते हैं। बट ये पासवर्ड कब मांगे, जब ये लॉग इन करे। That's it, that's it, exit कर दो। अब मैं कैसे कर सकता हूँ टेलनेट? देखो अब टेलनेट करने के लिए ना, इस राउटर को अगर मैं टेलनेट करना चाहता हूँ तो इस राउटर पे एक IP ADDRESS होना बहुत ज़रूरी है, तभी मैं रिमोटली एक्सेस कर पाऊंगा। अब ये राउटर को मैं हवाबाजी में तो एक्सेस कर नहीं सकता, फिजिकली तो मुझे एक्सेस करना नहीं है, तो राउटर के ऊपर एक IP ADDRESS कॉन्फ़िगर करना बहुत ज़रूरी है। जब तक मैं राउटर के ऊपर IP ADDRESS कॉन्फ़िगर नहीं करूंगा, और मैंने यहाँ पे कोई मैनेजमेंट पोर्ट नहीं लगाया, गीगाबिट जीरो बाई जीरो पोर्ट लगाया है, तो मैं इस गीगाबिट जीरो बाई जीरो पोर्ट के ऊपर एक IP ADDRESS असाइन करता हूँ ten dot zero dot zero dot one, ये असाइन करता हूँ मैं इस राउटर के ऊपर। कैसे करेंगे, तो शायद यहाँ पे होगा मे बी, शायद लेट मी, ये रहा, ठीक है, configure the fast ethernet, but हमारे पास तो गीगाबिट इथरनेट है, कोई बात नहीं। आपको लिखना है इंटरफेस और उसके बाद इंटरफेस का टाइप गीगाबिट है या फास्ट इथरनेट है, और कौन सा टाइप है, जीरो बाई जीरो मतलब नंबर ऑफ द इंटरफेस, ये टाइप करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर मैं बात करूँ तो मेरा ये इंटरफेस क्या है, ध्यान से देखो, it's a gigabit zero by zero interface. Interface type is gigabit, G I G means gigabit, and the number of the interface is zero by zero. So we have the type of interface, you can see either you will get the Ethernet port, you will get the fast Ethernet, एक सेकेंड, Ethernet port मिल सकता है आपको, but it's a old technology, आपको आज की डेट में नहीं मिलेगा, but you will get the fast ethernet and you will get the gigabit ethernet, and we have the number, it's a 0 by 0, 0 by 0, 0 by 0. So this is the number of the interface and this is the type of the interface. अगर हमारे पास एक होता होता सीरियल भी होता है, serial S zero by zero, तो this is the number of, sorry zero by zero, तो this is the serial zero by zero, means the type of interface is serial. तो अगर आपको इस पे करना है तो आपको कमांड देना interface serial zero by zero. अगर आपको गीगाबिट पे जाना है तो I will say gigabit zero by zero. I will say fast ethernet F for fast zero by zero, means fast type the interface का टाइप है और ये क्या है, इंटरफेस का नंबर है। तो हमारा टाइप ऑफ इंटरफेस क्या है, gigabit, and the number of the interface is zero by zero. तो कैसे करेंगे, just go to your router and terminal से ओके, एक्सेस मैंने ऑलरेडी ले रखा है यहाँ पे। तो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाएँगे और मैं लिखूँगा interface gigabit zero by zero, interface type is gigabit, G for gigabit, and the number of the interface is zero by zero. How I can say, देखो यहाँ पे लिखा भी है जीरो बाई जीरो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जीरो बाई जीरो और मैंने, और यहाँ पे मैंने एंटर कर दिया। जब मैं एंटर कर दिया तो अब मैं कौन से मोड पे आ गया, again this is the interface mode, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, दिस इज इंटरफेस मोड। अगर आप उस पैकेट उस पे जाओगे थोड़ा सा ऊपर, तो जो मैंने आपको अभी यहाँ पे मोड पढ़ाया था, तो अभी वो कौन से मोड पे आ गए, इस मोड पे आ गए। ये हमारा इंटरफेस मोड होता है, ठीक है। So this is the interface mode. अब आपको IP ADDRESS कॉन्फ़िगर करना है तो बोलेंगे आप IP ADDRESS, इंटरफेस के अंदर जाके आप क्या कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, IP ADDRESS. क्या IP ADDRESS देना है, ऐसे ten dot zero dot zero dot one, and the subnet mask I said two fifty five zero dot zero dot zero, class A ही रखते हैं अभी फिलहाल, <coughs> और एंटर मार दिया। जब आप इंटरफेस के ऊपर IP ADDRESS कॉन्फ़िगर करते हो तो इंटरफेस को आपको नो शटडाउन करना होता है, ध्यान रखना। बाय डिफॉल्ट आपका राउटर का इंटरफेस शटडाउन होता है, तो उसी पे चलते हैं जहां पे हमने भी कॉन्फ़िगर कर रहे थे। पेज नंबर 85, 86, I guess fast ethernet है, गीगाबिट भी होगा यहाँ पे कहीं ना कहीं, नहीं है, चलो कोई बात नहीं, फास्ट इथरनेट ही है। तो यहाँ पे आप इंटरफेस लगा दिया आपने, आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन, अच्छा मैंने अभी यहाँ ये दिया IP ADDRESS दिया टेन डॉट वन डॉट वन, आपको नो शट भी कमांड देना होता है, this turn the interface on. अगर आप इस कमांड को नहीं दोगे तो आपका इंटरफेस ऑफ रहेगा, डाउन रहेगा, तो आपको इंटरफेस को ऑन करना है, तो आपको कमांड देना है नो शटडाउन।
तो मैंने यहाँ पे कमांड दिया नो शटडाउन। तो क्या बोल रहा है, इंटरफेस, आपके पास एक लॉग्स आया मैं आपके राउटर पे, कह रहा है interface gigabit zero by zero change state to up. हमने नो शट कमांड दिया तभी ये स्टेटस का क्या आ गया, अप आ गया। और क्या बता रहा है, लाइन प्रोटोकॉल भी अप आया है। तो एक होता है स्टेटस स्टेट जो कि अप है, और एक होता है लाइन प्रोटोकॉल जो कि इंटरफेस का वो भी अप है। तो दो चीज है, स्टेट एंड लाइन प्रोटोकॉल। क्या होता है बाद में बात करेंगे इनके बारे में भी। बट आप जब नो शटडाउन करते हो तो आपका स्टेट भी अप आ जाता है, प्रोटोकॉल भी अप आ जाता है। लेकिन समटाइम अगर आप देखोगे कि आपका स्टेट तो अप आ गया बट लाइन प्रोटोकॉल डाउन दिखा रहा है, बताऊंगा वो चीज कैसे होता है। तो अप आ गया। तो मैं अगर मैं चाहूं कि इस इंटरफेस को डिस्क्रिप्शन ऐड करना, कि मैं लिखता हूं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन एंड मैं लिख देता हूं connected with switch port, connected with switch one. मैंने डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर दिया कि जो मेरा ये जो राउटर वन का जो गीगाबिट जीरो बाई जीरो पोर्ट है वो स्विच वन से कनेक्टेड है। अब हो सकता है कि आपके सर्वर रूम में दस स्विच लगे पड़े हैं। अब मुझे जानना है कि जो मेरा पर्टिकुलर राउटर वन है, सपोज राउटर वन के इंटरफेस में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, तो आपको सर्वर रूम में बंदे को भेजना है, बोलिए जाके उस पोर्ट को चेक करना जरा क्या दिक्कत है। तो वहां पे जाओगे तो आपका जो राउटर का जो पोर्ट है स्विच के कौन से स्विच में लगा हुआ है, तो आप डिस्क्रिप्शन में ये चीजें ऐड करके यहां से भी देख सकते हो। अगर मैं कैसे चेक करता हूं मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है, वो चीज कैसे चेक करते हैं। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऐड कर दिया। एग्जिट करो, एग्जिट करो, तो वापस से मैं प्रिविलेज मोड पे आ गया। अब मुझे क्या करना है, जो मैंने इंटरफेस पे IP ADDRESS लगाया है ten dot zero dot zero dot one, वो मुझे देखना है। तो आप कमांड दोगे यहाँ पे शो प्रिविलेज मोड पे, शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ। ये कमांड होती है जिससे आप अपने इंटरफेस की इंफॉर्मेशन देख सकते हो। एंटर करो, gigabit zero by zero ten dot zero dot zero dot one दिया हुआ है और स्टेटस अप है, प्रोटोकॉल डाउन है। अगर आप ये कमांड दो शो रन, चलो अभी रहने दो, ये वो नहीं जाएंगे अभी, ठीक है। गीगाबिट जीरो बाई जीरो के ऊपर टेन डॉट जीरो डॉट वन दे दिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, मैंने बताया टेलनेट लेंगे इसका, तो मैंने IP ADDRESS कॉन्फ़िगर करना था, मैंने कर दिया। मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन IP ADDRESS होना ही चाहिए जब टेलनेट को आप कॉन्फ़िगर करते हो तो। अब मैं क्या करता हूँ, इन सिस्टम को भी आईपी दे देता हूँ। तो मैं इस सिस्टम को आईपी देता हूँ, सपोज इसको मैं दे देता हूँ ten dot zero dot zero dot eleven, इसको हम आईपी दे देते हैं ten dot zero dot zero dot twelve, इसको IP ADDRESS हम दे देते हैं ten dot zero dot zero dot thirteen, और इसको आईपी हम दे देते हैं ten dot zero dot zero dot fourteen.
अभी हमने IP ADDRESS दिया नहीं है, सिर्फ लिखा है टेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर। IP ADDRESS कैसे देते हैं वो भी हम देखेंगे। तो पीसी वन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे सबसे टॉप पे डेस्कटॉप लिखा आ रहा है, इस पे जाओगे। सबसे पहले लिखा रहा है आईपी कॉन्फ़िगरेशन, इस पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप आईपी दोगे ten dot zero dot zero dot eleven. Subnet mask पे क्लिक करोगे अपने आप ले लेगा, क्रॉस कर दो। पीसी टू पे चलो, desktop IP configuration ten dot zero dot zero dot twelve, subnet mask cross. PC three पे चलो, desktop IP configuration ten dot zero dot zero dot thirteen and subnet mask पे क्लिक करोगे अपने आप आ जाएगा, क्रॉस कर दो ऊपर से। पीसी फोर पे चलो, desktop IP configuration ten dot zero dot zero dot fourteen, subnet mask cross. अब सबसे पहले क्या करना है, पीसी वन पे चलते हैं और पीसी वन पे यहां पे आपको मिलता है कमांड प्रॉम्प्ट। कमांड प्रॉम्प्ट, इस पे क्लिक, टर्मिनल पे नहीं जाना है। टर्मिनल पे जब क्लिक करना जब राउटर फिजिकली कनेक्ट होता है, बट मैं बैठा हूं स्विच के साथ कनेक्ट हो रखा है मेरा लैपटॉप, मैं डेस्कटॉप है जो कि मैं स्विच से कनेक्टेड है, तो आप यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट पे जाओगे। कमांड प्रॉम्प्ट पे मैं सिस्टम के कमांड प्रॉम्प्ट पे आ गया। अब मुझे सिस्टम की आईपी देखनी है तो कमांड होती है आईपी कॉन्फ़िग। ये सिस्टम की कमांड है कंप्यूटर की, आईपी कॉन्फ़िग। तो मुझे बता रहा है इस कंप्यूटर पे एक IP ADDRESS कॉन्फ़िगर है ten dot zero dot zero dot eleven और मुझे पता है मेरे राउटर की आईपी क्या है ten dot zero dot zero dot one. तो मैं चेक करूंगा कि क्या मेरा कंप्यूटर टेलनेट लेने से पहले, मैं अभी टेलनेट लूंगा बट उससे पहले मैं क्या करूंगा, मैं अपने राउटर सिस्टम से एक पिंग इनिशिएट करूंगा, पिंग ten dot zero dot zero dot one. मैं पहले देखूंगा कि क्या मैं अपने सिस्टम ten dot zero dot zero dot eleven से इस नेटवर्क, इस आईपी को रीचेबल कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं। तो एंटर मारूंगा तो मुझे यहां पे रिप्लाई मिल रहा है। I am getting the reply from ten dot zero dot zero dot, reply from ten dot zero dot zero dot one, मतलब मुझे ten dot zero dot zero dot one से रिप्लाई मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, टेलनेट करूंगा। किसको करूंगा, ten dot zero dot zero dot one को। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा टेलनेट और कमांड दूंगा ten dot zero dot zero dot one. Password हमने दिया था वन टू थ्री और एंटर मार दिया। तो देखो मैंने पीसी वन से राउटर को एक्सेस कर लिया, इस सिस्टम से राउटर को वर्चुअल भी एक्सेस कर लिया। ये देखो, अब अगर मैं इस लैपटॉप पे जाऊं, अब ये मैं लैपटॉप पे वापस आ गया, और यहां पे मैं कमांड देता हूं शो यूजर्स, एंटर। तो देखो कह रहा है कि एक वर्चुअल टर्मिनल है जिसका नंबर जीरो है, एक सिस्टम है ten dot zero dot zero dot eleven, उसने इसका एक्सेस ले रखा है। कहां से, लोकेशन है यहाँ पे, किस आईपी से एक्सेस ले रखा है और कौन सा टर्मिनल असाइन हुआ। तो मैंने बनाया कि चार टर्मिनल, हमने जीरो टू टू बनाया था, जीरो टू टू, तीन पीपल, जो थ्री पीपल है वो आपके राउटर को at the same time access कर सकते हैं। तो पहला बंदा आया, उसको कौन सा टर्मिनल नंबर असाइन हो गया, जीरो, और कहां से आया, टेन डॉट जीरो डॉट इलेवन से। चलो एक और मशीन पे चलते हैं, टेन डॉट पी सी टू पे चलते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट पे आते हैं और यहां से हम अगेन टेलनेट करते हैं ten dot zero dot zero dot one को, पासवर्ड वन टू थ्री, एंटर मार दिया। राउटर वन का एक्सेस पीसी टू ने भी कर दिया, दो लोगों ने एक्सेस ले लिया है। तीसरा बंदा कमांड प्रॉम्प्ट ten dot zero dot zero dot one, अच्छा टेलनेट लिखना पड़ेगा, sorry, one two three, router one का एक्सेस पीसी थ्री ने भी ले लिया। तो अब अगर मैं यहां पे जाके शो अगेन यूजर्स करूं, यहां पे हु भी कर सकते हो आप मेरे ख्याल से, चलेगा नहीं चलेगा देखते हैं, हु नहीं चलता, शो यूजर्स एंटर। जो वर्चुअल टर्मिनल है जीरो उसको इलेवन को असाइन हुआ है, एक वर्चुअल टर्मिनल वन है जो कि ट्वेल्व को असाइन हुआ है, टू को थर्टीन। तो हमने यही टर्मिनल बनाए थे जीरो टू टू, तो जीरो भी यूज हो गया, वन भी हो गया, टू भी हो गया। अब मेरा कोई भी वर्चुअल टर्मिनल फ्री नहीं पड़ा है, सभी लोगों ने, मतलब सभी जितने भी जो यूजर्स थे उनको ये असाइन हो चुका है। अब कोई भी वर्चुअल टर्मिनल नंबर फ्री नहीं है राउटर के पास, यानी जो चौथा बंदा है अगर वो टेलनेट लेने की कोशिश करेगा वो नहीं ले पाएगा। क्या कह रहा है, connection close by the foreign host. जो आपका फॉरेन होस्ट मतलब जो राउटर है उसने कनेक्शन को क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। भाई मेरे पास अभी कोई टर्मिनल फ्री नहीं पड़ा हुआ है, तो अगर मैं किसी एक को डिस्कनेक्ट कर देता हूं, सपोज मैंने राउटर पीसी वन को मैंने यहां से डिस्कनेक्ट कर दिया, एग्जिट कर दिया, देखो एग्जिट कर दिया ना। अब अगर आप लैपटॉप पे जाएंगे और देखेंगे तो आपके पास वन एंड टू यूज हो रहा है, V T Y one and V T Y two use हो रहा है। जो इलेवन वाला सिस्टम था वो हट गया। तो अब अगर ये सिस्टम जो है, अगर अब ये पहले तो नहीं दे रहा था, एना कर दिया था इसने, बट अब करेगा तो एक्सेस आ गया। तो तीन लोग at the same time access कर पा रहे हैं। चौथा बंदा अब जाएगा, पीसी वन फिर से जाएगा, पीसी वन करेगा, टेलनेट नहीं कर पाएगा। तो अगर मुझे ऐसा है कि मुझे अपने जो टर्मिनल की लाइन है अब मुझे दोबारा से बढ़ाने हैं, पहले मैंने जीरो टू टू किया था, तीन लोग एक्सेस कर रहे हैं, अब ये बंदा थोड़ा सा एक्सपर्ट हो गया नेटवर्क में, कंपनी कहती है इसको भी एक्सेस दे दो, मतलब अब जो टर्मिनल है इसको एक्सेस तो है, but at the same time आप तीन ही लोग कर पा रहे थे, बट अभी आपके टाइम, अब आपकी कंपनी में चार बंदे हायर हो गए एट द सेम टाइम, चार लोग काम कर रहे एक शिफ्ट के अंदर नेटवर्क के, तो चारों लोगों को मान के चलो कुछ काम करना है, इसको कुछ नेटवर्क कुछ कॉन्फ़िगरेशन असाइन किया हुआ है, इसको कुछ कॉन्फ़िगरेशन असाइन किया हुआ है, इसको बोला कि आप बैकअप वगैरह ले लेना, इसको कुछ और काम दिया हुआ है, तो चारों लोगों को अलग अलग काम मिला हुआ है इस राउटर के ऊपर।
तो ये बंदा काम करेगा, ये बंदा, ये बंदा, तीसरा बंदा नहीं रह पाएगा। तो अब मुझे क्या करना होगा, लाइन वर्चुअल टर्मिनल जो मुझे बढ़ाना है, कैसे बढ़ाना है, कॉन्फ़िगर टर्मिनल पे जाओ, यहाँ पे लिखो लाइन V T Y zero two three कर दो, बस आप नंबर इंक्रीज कर दो। जीरो टू थ्री का मतलब चार लोग। और आप देखोगे पीसी वन ने एक्सेस ले, ले ली पा रहा था ना, अब ले लेगा, <clears throat> अभी भी नहीं ले पा रहा ना, तो <clears throat> एक सेकेंड, हमें यहाँ पे लॉगिन भी करना पड़ेगा, लॉगिन कमांड, और पासवर्ड भी सेट करना पड़ेगा, <clears throat> पासवर्ड वन टू थ्री एंड राइट। यार ये आपको दोबारा से कमांड चलानी है, line V T Y zero two three, password one two three and फिर लॉगिन, तीनों कमांड आपको दोबारा चलाने पड़ेंगे। अब आप देखेंगे पीसी वन जो एक्सेस नहीं ले पा रहा था अब ले लेगा वन टू थ्री, तो पीसी वन ने भी एक्सेस ले लिया, PC two, PC three, PC four ने। कैसे वेरीफाई करोगे? शो यूजर्स कमांड से। चार टर्मिनल यूज हो गए अब आपके, जीरो टू थ्री। फिर से बढ़ाने हो, मान के चलो और बढ़ाने हैं तो जीरो टू फिर बढ़ाओगे, फिर बढ़ा सकते हो आप। समझ में आ रहा है गाइज एवरीवन? हाँ जी, समझ में आ रहा है सबको?
Yes sir.
Okay great. तो ये लाइन वी टी वाई था, हाँ ये लाइन वी टी वाई की कमांड थी, ठीक है। और उसके बाद इंटरफेस पे आईपी देना जरूरी है, अदरवाइज टेलनेट नहीं ले पाओगे, ठीक है।
सर इसका प्रैक्टिस कैसे करें?
जैसे मैं करा रहा हूँ पैकेट ट्रेसर पे, मैं किस, हाँ तो करना पड़ेगा ना आपको वो पैकेट ट्रेसर इंस्टॉल, गूगल पे जाके दे देना।
इंस्टॉल नहीं किया हूँ।
मैं तो मैं तो मैं आपको लोगों को ये सॉफ्टवेयर का लिंक भेज दूंगा गूगल ड्राइव के, आपके ग्रुप में डाल दूंगा, तो आप लोग डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना। प्रैक्टिकल तो इसी पे करना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर चाहिए होगा आपको पैकेट ट्रेसर जिस पर मैं करा रहा हूँ, ठीक है। और <clears throat> कैसे इंस्टॉल करना बहुत ईजी है, डबल क्लिक करना, next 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 install कर लेना। और मैंने शायद आप लोगों को कुछ दिन पहले एक वीडियो भेजा था जिसमें मैंने कहा था सिस्को के ऊपर आपको अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। आई थिंक सो मैंने भेजा हुआ है, let me just give me second, मुझे वेरीफाई करने दीजिए एक बार कि मैंने ग्रुप में भेजा भी है कि नहीं भेजा। नहीं भेजा तो मैं अभी भेज दूंगा। यस मैंने भेजा हुआ है, दोबारा भेज देता हूँ। पहला काम आपको <clears throat> एक सेकेंड, पहला काम आपको ये वीडियो देखना है और नेटकैड पे जाके अपना अकाउंट क्रिएट करना है, साइन अप करना है। उसके बाद पैकेट ट्रेसर इंस्टॉल करना है। मैं अभी लिंक दे दूंगा पैकेट ट्रेसर का भी, घर जाता हूं मैं एक बार देखता हूं, मैं लैपटॉप में देखे।
वो डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल भी कर लेना। लेकिन इंस्टॉल करने के बाद आपसे यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा, तो यूज़र नेम पासवर्ड के लिए आपको ये जो वीडियो मैंने अभी भेजा है ग्रुप के ऊपर, इस वीडियो को देखना, फॉलो करना। वीडियो के अंदर जो जो मैंने बता रखा है स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो करना, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और उस अकाउंट की आईडी से ही आपको अपने आ, उस सिस्को के पैकेट ट्रेसर में लॉगिन करना है। ध्यान रखना, सिस्को पैकेट ट्रेसर को इंस्टॉल करने के बाद आप तब तक यूज़ नहीं कर पाओगे जब तक सिस्को की साइट पे जाके आप अपने आप को साइन अप नहीं करते अपनी ईमेल आईडी से, जो भी आपकी एग्जिस्टिंग ईमेल आईडी उससे करने के बाद आप फिर उस पर लॉगिन कर लेना और चल जाएगा, ठीक है। तो कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना, ठीक है। उसके बाद ये प्रैक्टिकल जो मैं बता रहा हूँ, ये मैंने बुक भी दे दिया आपको, सारी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे पेज नंबर 80 पे आ जाना और 80 पे जो जो मैंने कमांड्स दिए हैं सारी कमांड्स लिखी हुई हैं यहाँ पे, एक एक चीज़। वीडियो भी देखते रहना और इसको भी करते रहना जैसे आपकी इच्छा हो, ठीक है। तो दिस इज द कमांड. चलो एक दो चीज़ें और कर लेते हैं। अब इस टाइम कौन आया भाई? आलिम जी आए हैं।
हाँ उठाई बेटा मेरे पास कोनो बुक है।
म्यूट कर लीजिए, म्यूट कर लीजिए, म्यूट कर लीजिए, म्यूट कर लीजिए, थैंक यू। तो वापस अपने बुक पे आते हैं, पीडीएफ पे। हाँ ठीक है। ऐसी अगर सीरियल इंटरफेस होता तो अभी देखेंगे, हम सीरियल करेंगे। अभी तो हमने फास्ट हंड्रेड पे गीगाबिट पे किया है। अब मैं आपको बता रहा हूँ creating message of the day banner. आप मैसेज ऑफ द डे यानी कोई दिन में कोई मैसेज आपको जनरेट, मान के चलो जो राउटर आप एक्सेस कर रहे हो, फायर राउटर को जो एक्सेस करोगे आप, तो जो NETWORK ENGINEER जब उसको एक्सेस कर रहा होगा तो जूनियर NETWORK ENGINEER भी हमारी कंपनी में काम कर रहे होते हैं, सीनियर भी काम कर रहे होते हैं। तो मान के चलो कि आपने कुछ राउटर के ऊपर ऐसा कॉन्फ़िगरेशन करना है या आपके कंपनी में कुछ ऐसा, जैसे आप देख सकते हो लिखा हुआ है banner, message of banner of the day लिखा है, बैनर ऑफ द बैनर और उसके बाद MOTD message of the day, ठीक है। हमें एक बैनर सेट करना है जिसमें मैसेज ऑफ द डे हमें सेट करना है। तो यहाँ पे क्या सेट किया हुआ है, जैसे building power will be interrupted next Tuesday evening from 8 AM to 10 PM, मतलब 8 टू 10 पीएम। दो घंटे के लिए आपके आ, हो सकता है कि आपके बिल्डिंग में पावर की सप्लाई में कुछ इशू रहे, इंटरप्ट हो, तो उस टाइम हो सकता है कि जो नेटवर्क अदर इंजीनियर्स हैं उनको ये चीज़ अवेयर करना है, तो जब भी कोई राउटर को एक्सेस करेगा तो उसको ये मैसेज दिखाई देगा। तो इसको हम लोग सेट करते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं देखो, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाओ, यहाँ पे लिखो बैनर, बैनर MOTD, मतलब बैनर हमें सेट करना है मैसेज ऑफ द डे। अब जो मैसेज ऑफ द डे आप सेट करोगे तो यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क करो, क्या बोल रहा है कि आप एक कैरेक्टर, कोई भी एक कैरेक्टर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ भी आपको स्टार्ट करने के लिए मैसेज जो आपको सेट करना, जो मैसेज आपको डिस्प्ले कराना है, उसके लिए आपको यहाँ पे एक कैरेक्टर देना पड़ेगा स्टार्टिंग करने के लिए। तो मैंने जैसे दे दिया, मान के चलो कैपिटल में जेड दे दिया, कैपिटल जेड दे दो, कुछ भी दे दो, इट्स योर। आपके पास नंबर वन से लेके स्पेशल कैरेक्टर से लेके ए बी सी डी से लेके बहुत सारे डिजिट्स हैं, you can use any digit. लेकिन जो डिजिट आप यूज करोगे फॉर द स्टार्टिंग, मैसेज देने के बाद लास्ट में आपको उसको क्लोज करना पड़ेगा, नहीं तो आपका बैनर में वो लिखते चले जाओगे, उसका एंड नहीं हो पाएगा। तो स्टार्टिंग में जो भी आप कैरेक्टर यूज करोगे लास्ट में, यानी आपने एक मैसेज ड्रॉप करना है, एक मैसेज देना है, सपोज आपको एक मैसेज देना है कि, अ, पावर विल बी इंटरप्टेड, तो आपको स्टार्टिंग जेड करना है, लास्ट में अपने कैपिटल जेड दे दिया, इसके बीच में आपका मैसेज रहेगा। लेकिन स्टार्टिंग में जेड दिया तो लास्ट में भी जेड देना है। अगर आपने स्टार्टिंग में जेड दे दिया और आप लिखते चले जा रहे हो जब तक, और ये कैपिटल जेड है तो लास्ट में भी कैपिटल जेड ही देना पड़ेगा, जब तक आप ये नहीं दोगे आपका मैसेज लिखते चले जाओगे, एंड नहीं कर पाओगे। तो आपको कोई ना कोई कैरेक्टर से स्टार्ट करना है। आइदर आई कैन सी मैं कैपिटल सी ले लेता हूँ और इसके बाद मैसेज दे देता हूँ। मैं कहता हूँ नहीं, मैं हैश यूज करता हूँ, लास्ट में भी मैं हैश यूज करूँ, बाकी यहाँ पे message you can use any. तो जो स्टार्टिंग में कैरेक्टर दोगे लास्ट में भी वही देना है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कैपिटल जेड दे देता हूँ, सॉरी कैपिटल जेड, अच्छा कैपिटल जेड दे दिया। उसके बाद जो मैसेज है ना बुक में वही ले लेते हैं, ठीक है, यही मैं ले लेता हूँ। बिल्डिंग इंटरप्ट, कॉपी होगा, लेट्स चेक। ओके एक सेकेंड, मैं यहाँ पे सिलेक्शन पे चलता हूँ, टाइप सिलेक्शन। इस मैसेज को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे देखो उन्होंने, अरे यार ये क्या है, यहाँ पे हम कॉपी करते हैं इसको, यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया। अब देखो यहाँ पे इसने हैश से स्टार्ट किया हुआ है और हैश पे खत्म किया है, तो जो भी स्टार्टिंग में रखोगे वही आपको लास्ट में रखना है। Either you can use any character from, ठीक है। तो मैं इसी मैसेज को यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। ओह वाओ, यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पे देखो एंड भी जेड से करने के लिए बोल रहा है ये। तो यहाँ पे क्या लिखा रहा है, गड़बड़ हो गया ना, रुको, ये मैसेज हमें चिपकाना है, तो कॉपी करो। अभी तो गड़बड़ यहाँ हो गया कि हमने यहाँ पे, अ, ये दे दिया, तो इसको अंदर जेड कर दो, कैपिटल कैपिटल जेड से क्लोज कर दो। और मैं यहाँ पे वापस से नो कर देता हूँ, ठीक है। अब वापस से हम लिखते हैं banner, M O T D, banner of the day, capital Z से स्टार्ट कर लो या हैश से स्टार्ट कर लो, डजेंट मैटर, मैं हैश से कर लेता हूँ। और मैं राइट क्लिक करके अपना उस मैसेज को पेस्ट कर देता हूँ और लास्ट में मैं eight P M to ten P M, ठीक है। क्या हो रहा है ये, टू, तो ये ले लेते हैं, फिर से कॉपी कर लेते हैं, फिर से लिखते हैं banner M O T D, hash लगाते हैं और अपने मैसेज को यहाँ पे पेस्ट करते हैं और लास्ट में फिर हैश लगा देते हैं और एंटर मार देते हैं। आपका मैसेज, मैं हैश नहीं लगाऊँ तो मैसेज लिखता चला जाएगा, ठीक है। और मैं इसको मान के चलो मैं सारी कॉन्फ़िगरेशन सेव करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप कमांड दोगे डू राइट, चलो डू नहीं लिखेंगे, पहले यहाँ से एग्जिट करो और यहाँ पे लिखो कमांड राइट। तो जो भी कॉन्फ़िगरेशन मैं अभी उस स्टार्टिंग से करता हुआ आ रहा हूं अभी सेव अब जाके हुई है। अगर आप इसको नहीं करते, राइट कमांड आप नहीं लिखते, तो गलती से राउटर रिबूट हो जाता, तो सारी कॉन्फ़िगरेशन आपकी डिलीट हो जाती। तो जब भी आप राउटर पे कोई कॉन्फ़िगरेशन करते हो तो कमांड आपको क्या देनी है, राइट, और राइट कमांड देते ही आपकी कमांड सेव हो गई। नाउ,
सर सर जैसे क्लास खत्म होगी तो एक बार पैकेट ट्रेसर इस एनी डेस्क से इंस्टॉल कर देंगे।
हाँ हाँ बोलो, आप लोग खुद करोगे, मैं क्यों करूंगा? आप खुद करोगे तो फिर सीखोगे कैसे? अगर मैं ही करके दूंगा तो फिर तो सीखो नहीं पाओगे ना। आपको पैकेट ट्रेसर का जो लिंक है, I will give it to in the group, just download, double click, next next next, आप खुद ही इंस्टॉल कर लेना। आज तो मैं कर दूंगा, कल को किसी कंपनी में जाओगे, अगर आपको खुद प्रैक्टिस करना पड़ा क्या करोगे, फिर मुझे फोन करोगे, तो अपने आप करो, कोशिश करो। अगर कुछ इशू आएगा तो मेरे को बताना कि सर मुझे नहीं हो रहा है, वैसे कुछ आएगा ही नहीं, कुछ इशू आएगा टेक अ स्क्रीनशॉट, मुझे स्क्रीनशॉट शेयर करके मुझे शेयर कर देना, अगर मैं वहीं पे बता दूंगा। अगर तब भी कुछ प्रॉब्लम आती है फिर मैं एनीडेस्क लेके कर दूंगा, बट जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ईजी स्टेप्स हैं, ठीक है। चलो सो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, राउटर को टेलनेट करता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना, मैं राउटर को टेलनेट कर रहा हूँ again ten dot one dot one dot, sorry ten dot zero dot zero dot one, जैसे मैं इसको एक्सेस कर रहा हूँ तो एक मैसेज मिल रहा है मुझे, building power will be interrupted next Tuesday evening 8 to 10 PM। मतलब एक मैसेज ऑफ द डे कुछ भी आप दे सकते हो, जरूरी नहीं कि यही मैसेज देना है। जो भी ऐसा आपका मैनेजमेंट, देखो स्टार्टिंग में तो आपको नहीं पता, जब आप CCNA लेवल पे जाओगे तो आपको नहीं पता, लेकिन अगर आपकी कंपनी बोलती है कि आपको एक message of the day set करना है, वो आना चाहिए आपको करना। मैसेज भी वो खुद ही बताएगा कि ये मैसेज करना है आपको। अभी अब हट गया तो मैं यहाँ पे दे दूंगा 1 2 3। लेकिन जब भी बंदा कोई लॉगिन कर रहा है, लॉगिन करते ही उसको क्या मिल रहा है, ये मैसेज मिल रहा है, building power will be interrupted next Tuesday evening from 8 PM to 10 PM। तो जो भी बंदा इस मैसेज को पढ़ेगा तो उसको समझ में आ जाएगा हाँ ये चीज़ होने वाला है आज या कल होने वाला है, व्हाटएवर, ठीक है। तो this is the message of the day. हमें ये जरूर देखा, ध्यान रखना, ये हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं डियर। जब भी कोई ऐसा काम आता है, कभी ऐसा कुछ होता है तो हम लोग को काम मिलता है कि ये मैसेज ऑफ द डे जो है बैनर सेट कर दो, तो आपको आना चाहिए। लॉगिन बैनर भी आता है एक, जब आप लॉगिन करोगे तब आपको बैनर दिखाएगा, जैसे authorise user, authorise person only, please enter the user name and password. कई बार आप देखोगे जब बस हम लोग क्या करते हैं, जब आप CCNP लेवल वगैरह करते हैं, अब भी तो देखो आजकल ऑनलाइन का सेटअप हो गया है और आप अपने सारे प्रैक्टिकल आप अपने वर्चुअल लैब पे ही कर सकते हो, तो ज़रूरत नहीं कि आपको फिजिकल डिवाइस लेने की। लेकिन जब मैंने CCNA किया था, ठीक है, CCNA किया था, तो वहाँ पे हम लैब में जाके बैठते थे, तो वहाँ पे हालांकि लैब का एक्सेस हमको नहीं मिलता था, बट रिक्वेस्ट करने में मिल जाता था। तो वहाँ पे जब हम राउटर को एक्सेस करते थे, फिजिकल राउटर को, तो हमारे को लॉगिन जैसे हम करते थे ना राउटर पे ऊपर, तो हमारा मैसेज आता था please do not change the password, do not set your password. आप मतलब हर तरह से जो भी राउटर को प्रॉब्लम हो सकती है वो सारे लाइन लिखे हुए थे, मतलब पढ़ता कोई नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि जब भी आप राउटर पे लॉगिन करो तो आपको कुछ पूछे, तो बैनर लॉगिन, बैनर MOTD जो मैसेज ऑफ द डे होता है वो, और आपको हटाना कैसे वो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ, ये एंटर करना चाहता हूँ। मैं इसको लिख लेता हूँ पहले, मैं कॉपी कर लेते हैं और मैं नोटपैड पे टाइप कर लेता हूँ और इसको हम सेट करते हैं। और ये कब दिखाई देगा वो दिखाता हूँ मैं आपको। Only authorise person only, please enter the enter your user name and, अच्छा पासवर्ड नहीं लिखा, चलो पासवर्ड, ठीक है, ये आपने लिख लिया। तो अगेन आपको क्या लिखना है, कॉपी कर लेते हैं इसको और यहां पे हम लॉगिन बैनर लिखते हैं, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे चलते हैं और यहाँ लिखते हैं हम लॉगिन, सॉरी बैनर लॉगिन। मैं एट द रेट से स्टार्ट करता हूँ, स्पेस दूंगा, पेस्ट करूंगा, स्पेस देता हूं और यहाँ पे मैंने एट द रेट लगा दिया लास्ट में। तो जो स्टार्टिंग में लगाओगे वही आपको लास्ट में लगाना और एंटर मार दो, सेट हो गया। एंड अगेन राइट कमांड। अब राइट कमांड में जब दूंगा तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, इनवैलिड इनपुट, <coughs> क्योंकि ये राइट कमांड आपको यहाँ पे ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे नहीं चलानी है, इसको प्रिविलेज मोड पे चलानी है। प्रिविलेज मोड कौन सी होती है, जहां पे हैश सिंबल होता है राउटर के बाद। लेकिन मैं इसी कमांड को यहां भी चलाना चाहता हूं, तो आपको कमांड देना है डू राइट और एंटर मारना है। तो आपको राइट से पहले डू कीवर्ड को यूज करना पड़ेगा, तभी आपकी सेव होगी। डू कीवर्ड कब चलाओगे, जब आप ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड या किसी अदर इंटरफेस मोड पे होगे तब। अगर आप प्रिविलेज मोड पे हो, सपोज आप इस मोड पे हो, तो यहां पे आपको डायरेक्टली राइट कमांड चलाना है। यहां पे डू राइट चलाओगे तो एरर दे देगा, यहां पे डू कमांड नहीं चलता, यहां पे डायरेक्टली राइट कमांड चलेगा। चलो मैंने लॉगिन बैनर दे दिया, तो एक बार चेक करते हैं। तो मैं पीसी थ्री पे चलता हूं और यहां पे मैं टाइप करता हूं टेलनेट 10.0.0.1। ये लॉगिन के लिए पूछ रहा है, देखो authorise person only please enter the, spelling थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, यूजर नाम एंड पासवर्ड। तो यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड डालने के लिए पूछा, बट यहाँ पे तो यूजर नेम पूछ ही नहीं रहा मेरे से, डायरेक्ट पासवर्ड पूछ रहा है। वो मैं बताऊंगा कैसे यूजर नेम पूछेगा यहाँ पे, ठीक है। तो पासवर्ड यहाँ पे पूछ रहा है, तो मैंने दे दिया 123 और एंटर मार दिया। तो ये लॉगिन के टाइम पे आएगा और ये मैसेज ऑफ द डे आएगा। इसको आप हटा दोगे जब आपका काम खत्म हो जाए। जैसे मान के चलो ये दिन आप जो नेक्स्ट ट्यूसडे था वो निकल गया और आपका जो इशू था वो रिजॉल्व हो गया, तो इसको हटाना भी तो पड़ेगा ना। तो आप कैसे हटाओगे? आपको ग्लोबल कॉन, अच्छा एक सेकंड रुको, मैं अपने फिजिकल पे चलता हूँ, इसी पे चलते हैं। तो मुझे मैसेज ऑफ द जो बैनर हमने लगाया था उसको हटाना है, कैसे हटाओगे? कॉन्फ़िगर मोड पे जाओगे, यहाँ पे आप लिखोगे बैनर एमओटीडी, इसके आगे सॉरी बैनर एमओटीडी, बस इसके आगे आपको नो लिख देना है। वो मैसेज टाइप करने की जरूरत नहीं कि क्या लिखा हुआ है, जस्ट से no banner message of the day MOTD and then do write, ताकि मेरी कमांड सेव हो जाए। अब अगर मैं लॉगिन करूंगा तो मुझे एमओटीडी वाला जो बैनर आ रहा था जिसमें इंटरप्ट वाला मैसेज था वो नहीं आ रहा था, वो नहीं आएगा। चलो पीसी फोर से चेक कर लेते हैं। ओनली ऑथोराइज वाला ही आ रहा है, वो जो मैसेज ऑफ द डे था वो हट गया। तो देखो banner message of the day उसी दिन के लिए था, आपने लगाया वो दिन निकल गया, तो आपको बैनर हटाना भी पड़ेगा, ये नहीं लगाई हुआ है।
एवरी डे लिखा रहा है अगले, अगले ट्यूसडे को फिर आपका रीस्टार्ट होगा, तो प्रॉब्लम है। तो मैसेज ऑफ द डे आपको हटाना है। कैसे हटाना है? आपको ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन पे लिखना है नो बैनर एमओटीडी। अभी लॉगिन यूजर नेम आपका आ गया, इस तरह से आप कर रहे हो, ठीक है। और मान के चलो हमें ये भी हटाना है, ठीक है। हालांकि मैं यहाँ पे वन टू थ्री करूंगा तो मेरे को हट गया, फिर से करते हैं। तो मैंने जैसे लॉगिन करने की कोशिश करा तो मुझे क्या बोल रहा है, authorise person only, please enter the user name password. अब मैं हटाना चाहता हूँ इसको, ठीक है। तो हटाना कैसे है, अगेन आपको यहीं पे नो बैनर लॉगिन टाइप करना है, एंटर मार दिया तो बैनर आपका हट जाएगा। चेक कर लें। चलो अभी पूछ रहा था थोड़ी देर पहले, अब डायरेक्टली कुछ नहीं लिखा हुआ रहा, तो आपको हटाना भी बता दिया और लगाना भी बता दिया। तो फिलहाल के लिए हम अभी यहीं तक रखते हैं। क्रिएटिंग लॉगिन बैनर तक मैंने आप लोगों को बता दिया, और भी चीज़ें क्लाउड जोन, ठीक है, ये सेट करना है, ये बताऊंगा डोमेन लुकअप क्या होता है, लाइन कंसोल के ऊपर ये क्या होता है, I will tell you all everything, इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो जरूरी के सारे कमांड आपको दिखाऊंगा, मैक्सिमम जितने भी यूज होंगे वो मैं जरूर बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये तीन सौ पिचासी पेज का आपका बुक है। तो आप जब कमांड्स को सीख जाओगे ना धीरे धीरे, जब यूज टू होना शुरू हो जाओगे, तो बाकी के कमांड भी आप पढ़ पढ़ के कर लोगे, ठीक है। पहले हम लोग यूज टू होना सीखेंगे, ठीक है। तो आज मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको सर बताई, तो एक बार, अ, वीडियो मैं नाइट में अपलोड कर दूंगा और एक्सेस दे दूंगा, फिर आप लोग एक बार इस वीडियो को, आलिम जी आपको खास करके आप ज्वाइन आज लेट हुए हो, और
हाँ सर अ, मुझे पता नहीं था क्लास आज होगी वो जब लिंक आया था ना तो मैं समझा संडे को कल है।
आ, नहीं नहीं नहीं, सैटरडे संडे दो दिन था, चलो कोई बात नहीं। आ, मेरे को एक्चुअल में दिक्कत ये भी हुई थी कि मोहम्मद जी को भी प्रॉब्लम ये आ गई थी, क्योंकि जो टाइमिंग था वहाँ पे जीएसएम टाइमिंग सेट हो गया था, पता नहीं कैसे, और जब मैं टाइमिंग भेजा ना तीन बजे, तो वो कह रहा है सर टाइमिंग तो आठ बजे की है, मैंने कहा कि क्लास तो तीन बजे का दिखा रखा आपने, वो थोड़ा सा मेरे से गलती हो गई थी। तो कोई बात नहीं, ये वीडियो मैं भेज दूंगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को देख लेना। कल ज्वाइन होने से पहले इस वीडियो को देखना है, चाहे दुनिया।